भगवान भी आकर के हम हमारे सामने प्रकट होके कहें कि चलो भाजपा में, तब भी मैं नहीं जाऊंगा।
हाँ। मंच पर तो राजभर जी सामाजिक न्याय की बात करते हैं, लेकिन असल में वो चाहते थे कि उनके हिसाब से ट्रांसफर पोस्टिंग हो, उनके हिसाब से नियुक्तियां हों, वो पैसा कमाएं।
एक बार मायावती जी ने कहा कि सभी पदों पर खाली अब चमार रहेगा, जाटव रहेगा।
ये मीटिंग में कहा।
मीटिंग में कहा, तो वहाँ मीटिंग में मैं खड़ा हो गया। मायावती जी ने हमको बुलाया, तुझे सपा के खिलाफ वोट देना है।
सपा से कितनी सीटों पे बात चल रही है? एक आपका और बयान बड़ा अध्यक्ष जी चर्चा में आया, जितना खर्चा बीजेपी दो महीने में करती है उतने का शराब पी जाते हैं हमारे बिरादरी वाले।
फिर जब अमित शाह की रैली वहाँ लगवाए, मंच पे हमने कहा कि इतना बड़ा हमारे साथ धोखा है आप, आपकी पार्टी का।
कि राजभर जी किसी बड़ी पार्टी के साथ गठबंधन को लंबे समय तक बनाकर क्यों नहीं रख पाते हैं?
अब तक का इतिहास जो है वो इतिहास ये है कि जिस नेता को गर्त में डालना हो उसको दिव्यांग और पिछड़ा विभाग दिया जाता है।
ये हमको ओवैसी जी मिले थे दिल्ली में, बड़े नाराज हैं आपसे।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल स्वाभाविक है, नाराजगी होगी।
जो भारतीय लात खाने अफगानिस्तान गए वो यहीं आकर लात खाएं, ये आपका ऑन रिकॉर्ड बयान है। आपने कहा जहां तक निरहुआ का सवाल है वो नचनिया बजनिया है।
और क्या है, अब कल भी एक विकेट गिरेगा।
कल कौन सा गिरवा रहे हैं? जमघट Lallantop का वो राजनीतिक मंच जिसमें सत्ता के दावेदारों से आपके हिस्से के सब सवाल पूछे जाते हैं। जमघट के इस अंक में हमारे मेहमान हैं Suheldev Bharatiya Samaj पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और विधायक Om Prakash Rajbhar जी। बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you sir.
बहुत बातें हैं करने को आपसे, और आप खूब खुलकर बोलते भी हैं, दाएं बाएं की नहीं करते हैं। तो आपके संघर्ष पर बात करेंगे, किस पृष्ठभूमि से आए, किन किन पार्टियों में रहे, कैसे अपनी पार्टी बनाई, ये पार्टी का उजला पीला रंग, इसकी कहानी हमें पता चला बड़ी दिलचस्प है। और ये भी लोग बड़ी दिलचस्पी से बता रहे हैं जो लखनऊ के चौराहों के चाणक्य हैं कि अभी जो सुर्खियां आ रही हैं सपा के खेमे से, उसमें भी आप एक बड़े शिल्पकार हैं, तो उस पर भी बात करेंगे। ये टीवी वालों को माइक भी बड़ा पसंद आता है, आपको लोग कहते हैं, तो आपके बयान भी बहुत सुर्खियां पाते हैं, उस पर भी बात करेंगे, सीटों पर, मौजूदा विधानसभा चुनाव पर भी। पर मैं बातचीत की शुरुआत करना चाहता हूं उन दिनों से जब आप और मान्यवर कांशीराम एक वैन से चला करते थे।
Okay.
कांशीराम जी के बारे में हम लोगों ने बहुत पढ़ा है। जब हम पत्रकारिता में आए तब तक उनका देहांत हो चुका था, उनकी सक्रियता खत्म हो चुकी थी। आप बताइए, आपका कैसे जुड़ाव हुआ, कैसे उनसे परिचय हुआ और कैसे आप बसपा में रहे, क्या भूमिका रही?
देखिए, हम शिक्षा पीरियड में एक घटना घटी, हम लोगों की ट्रेन छूट गई बनारस।
हम्म, अच्छा,
तो हमारे जी, तो हमारे साथ जो लड़का था पढ़ता, उसके पिताजी इंस्पेक्टर थे रेलवे में।
आप यूपी कॉलेज में पढ़ते थे मेरे ख्याल से? हाँ। हम्म।
तो जब ट्रेन छूट गई तो वो कहा कि चलो पापा के साथ चला जाएगा।
हम्म।
तो हम कहे ठीक है। तो फिर गए जब उनके दफ्तर तो वो कहें कि अभी एक मीटिंग अटेंड करनी है, उसके बाद चलेंगे। तो ये हुआ कि ठीक है, तो हम लोग भी उस मीटिंग में चले गए।
हम्म।
रेलवे प्रेक्षागृह बनारस, तो वहाँ गए तो कुल मिला जुला करके 24 लोग हम लोग थे मात्र।
जी जी। अच्छा।
कांशीराम 24 लोग थे। मान्यवर कांशीराम जी आए, बैठे। पहली बार हम उनको देखे।
हम्म।
उसके बाद उनका लेक्चर शुरू हुआ लोगों को समझाने का।
जी। जी।
बात बहुत अच्छी लगी हमको।
ये किस साल की बात होगी ओम प्रकाश जी?
जब डी एस फोर बना था, दलित शोषित संभार, आ, नहीं ये है चौरासी बयासी में ये आ, आपके अस्सी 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 हाँ उन्यासी अस्सी के।
सत्तर के उत्तरार्ध में। चौरासी में तो बसपा बना ली थी। अठहत्तर अठहत्तर उन्यासी अस्सी की बात होगी। ठीक बात, हाँ।
तो बात उनकी सुनी, फिर हम लोग वहाँ से निकले, फिर चले आए।
हम्म।
फिर एक घटना घट गई, हम लोगों की फिर ट्रेन छूट गई। <laughs> तो फिर गए जब इंस्पेक्टर साहब के यहाँ, तो फिर उन्होंने कहा कि मीटिंग है।
<laughs>
तो हमने पूछा किसकी मीटिंग है, तो बताए, कहा तब तो ज़रूर चलेंगे हम भी।
हम्म।
फिर गए, फिर उनकी बात सुने। तो उस दिन मान्यवर कांशीराम जी से <clears throat> inspector साहब ने हमारा परिचय कराया कि ये Om Prakash Rajbhar है लड़का,
हम्म। जुझारू छात्र नेता।
यहीं पढ़ता है, आज इसकी ट्रेन छूट गई है, पिछली मीटिंग में भी ये आया था, हम परिचय नहीं करा पाए थे, लेकिन इस बार इसकी जिज्ञासा हुई कि मान्यवर कांशीराम जी से हमारा परिचय करा दीजिए, तो ये है।
हाँ।
तो उन्होंने पूछा सारी बात, तो, तो उन्होंने एक बात कहा कि बेटा मेहनत से पढ़ो और समय समय पर मिलते रहना।
हम्म।
मैंने कहा ठीक। वहीं से शुरुआत होती है। अब वहीं से उसके बाद जहाँ भी मान्यवर कांशीराम जी का प्रोग्राम, चाहे वो चौपाल लगती रही हो, चाहे कहीं बैठक का होता था, सुन लेते थे। तो हम लोग स्कूल छूट जाता था <laughs> लेकिन मीटिंग नहीं छोड़ते थे उनकी।
हम्म।
तो वहाँ जाते जाते हम लोगों को अनुभव धीरे धीरे <coughs> शिक्षा पीरियड से भी होने लगा।
हम्म।
फिर एक घटना घटी हमारे साथ। एक हम लोग कच्चा मकान था, बरसात हुई, मकान गिर गया, तो हम चार भाई हैं।
जी।
तो एक भाई, हम लोग उसी में सर चारों लोग सोए थे। तो एक भाई के ऊपर वो लकड़ी गिर गई, उसके रीढ़ की हड्डी में चोट लग गई।
अरे।
तो खैर उसको फिर इलाज उलाज हुआ, ठीक हो गया, लेकिन वो पूर्ण रूप से ठीक नहीं हुआ। जब वो बड़ा हुआ तो फिर उसको महसूस, दिक्कत महसूस हुई, तो फिर उसको लेके हम लोग बी एच यू गए। हालांकि तब हाँ बनारस।
सर सुंदर अस्पताल, हाँ।
फिर वहाँ करीब नौ महीने लगातार मैं वहाँ था। दिन में स्कूल और रात रात को पिताजी ईसीएल में काम करते थे, पैसे की ज़रूरत पड़ने लगी।
जी।
उसी बीच मैं टेम्पू चलाने लगा।
हम्म।
रात में टेम्पू चलाते थे, दिन में स्कूल। फिर मौका मिलता था तो कांशीराम जी की मीटिंग उस बनारस मंडल में कहीं होती थी तो मैं ज़रूर जाता था।
हम्म।
फिर धीरे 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 रुचि बढ़ने लगी। फिर भाई ठीक हुआ, लेके आए घर। फिर उसके बाद पैसे की कमी थी तो हमने कहा कि अब क्या किया जाए, तो फिर दिमाग में कि चलो कमर्शियल खेती शुरू किया जाए। तो हम चारों भाई लपट करके सब्जी की खेती शुरू की गांव में।
वहीं गांव में। हम्म।
मैं खुद रात शाम को सब्जी तोड़ते थे और बोरे में पैक करके साइकिल पे लाद फान करके रखते थे। खुद हाथ से अपने साइकिल ले करके पिंडरा मंडी में, हाँ हाँ तो वहाँ आते थे, फिर वहाँ सब्जी बेच करके फिर बैग जाते थे।
सुबह सुबह बोली लगती है। हाँ।
चार पाँच महीने के बाद हमको लगा कि हम चार भाई हैं, आमदनी कम हो रही है, पैसे की ज़रूरत ज़्यादा है।
हम्म।
फिर हमने अपने बुद्धि विवेक से किसानों से संपर्क साधा। अब जैसे जिस इलाके से किसान आते थे, मैं सुबह पहुंच जाता था, चाय की दुकान पर बैठता था, जहाँ जलेबी, घुघरी, पूड़ी या कचौड़ी बनती थी, वही बैठते थे।
हम्म। हम्म।
कोई किसान अक्सर आते थे, सब लोग वही चाय पीते थे। तो बोल चाल प्रेम परस्पर बढ़ते बढ़ते भाव यहाँ तक हो गया कि भाई का ले आए हैं, आपका कौन सा माल है, आपका कौन सा माल है, ये भाव है, ये माल है, का भाव है, दे दो हमको। तो हमने मंडी से हट करके एक अलग अपना
पैरेलल मंडी शुरू हो गई।
पैरेलल, तो विरोधाभास भी झेला।
हाँ।
खैर हम अपने काम में सफल हुए।
हम्म।
फिर हमने <clears throat> लगभग महीने में डेली हम दो हज़ार रुपया कमाने का लक्ष्य बना लिए कि चाहे जैसे हो सब्जी बेच के, चाहे जैसे हम, तो हम उतना सफल होने लगे। फिर दिमाग में बात आई कि अभी और हमको पैसे की ज़रूरत है भाई के इलाज के लिए, परिवार को पढ़ने के लिए। तो फिर हमने गांव-गांव में उन्हीं किसानों के माध्यम से मैसेज शुरू किया कि भाई किसके यहाँ प्याज है, आलू है, गेहूँ है, चना है, सरसों है, मटर है, किसके यहाँ बिक रहा है। तो हम विश्वास पर किसान को ही पैसा दे देते कि उनको बयाना ये दे देना पाँच सौ रुपया, हमारा आदमी जाएगा तौला के तौला के लेके आएगा। तो हमारी आदत थी कि विश्वसनीयता के नाते हम उनको जैसे पाँच सौ या एक हज़ार रुपया दे दिए, वो किसान के यहाँ पहुँच गया तो सुबह हमारा आदमी जाता था, सामान तौलवा करके, जो भी चाहे आलू रहा हो, चाहे गेहूँ रहा हो, चाहे सब जो भी सामान, फिर उसके बाद तुरंत उसको पैसा पेमेंट, उसके बाद उस किसान से कि ये सामान आपके यहाँ है, हमारा साधन आएगा ले जाएगा। तो उसमें हमारा आदमी जाता था, फिर वो सामान ला करके फिर मार्केट में हम सेट किए हुए थे कि भाई आलू इनके यहाँ सप्लाई करेंगे, प्याज उनके यहाँ देंगे, गेहूँ उनके यहाँ देंगे, इस तरह हम अपना सेटिंग।
ये आजकल जो फार्मर प्रोड्यूस ऑर्गेनाइजेशन की बात चल रही है, आप तभी से चलाने लगे थे।
आ, तीन साल इसको हमने किया। तीन साल के बाद आ, वो आ गया पंचानवे में पंचायत चुनाव।
हम्म।
तो बसपा में उस समय हम अपनी पूरी छाप बना लिए थे बनारस ज़िले में।
हम्म। तब आप जिलाध्यक्ष नहीं बने थे, उसके बाद बने थे।
तो नहीं, तब हाँ बाद बने थे।
हाँ हाँ।
तो उसी बीच चुनाव आ गया पंचायत चुनाव। तो पार्टी ने कहा कि चुनाव लड़ जाइए।
हम्म।
तो <coughs> हमने कहा ठीक है। तो फिर संजोग से महिला सीट हो गई।
हम्म।
तो पत्नी को हमने
कौन सी सीट थी? जिला पंचायत की थी?
जिला पंचायत सदस्य सदस्य पिंडरा सेक्टर नंबर चार।
सदस्य की। कौन सी सीट थी? पिंडरा सेक्टर हाँ।
फिर उसको पत्नी को हमने महिला सीट होने के नाते उसको उतार दिया। फिर हम लोग लग गए। समझिए कि पूरी ताकत के साथ चुनाव लड़ा गया। सात उम्मीदवार थे, छः की जमानत जब्त हो गई।
हम्म।
और जब पेटी खुलती थी तो लोग कहते थे कि जबरी वोट डाले हैं। <laughs> ऐसा लोग हाँ मतलब जाति धर्म से ऊपर उठ करके, जैसे गड़खड़ा गांव था, गड़खड़ा, नाथपुर, तेलारी, उदपुर, बढ़ौना, थरी, बिंदा, सुरही, मलत, फतेहपुर, कटौना, बरवा, देवजी, धरसौना, खालिसपुर, विक्रमपुर, ये इतने एरिया थे गांव के।
अच्छा, इतना एक तरफा गिरा। हम्म।
धरसौना गड़खड़ा में जो ब्राह्मण का बूथ था, जहाँ 600 पोल हुआ था, उसमें हमको पाँच सौ चौवालीस वोट मिले थे एक तरफा।
एक तरफा पोलिंग।
तो लोग कहें कि इनको ब्राह्मण काहे को वोट दे दिया, ये जबरी वोट डाले हैं। तो भाई जबरी हम थोड़ा डाले थे, लोग इतना हम लोग मेहनत किए थे धरातल पे कि लोगों ने स्वेच्छा से भाई ये मतपत्र वो तारामणि को घड़ी वाले पर मोहर मार दो भाई, ये उनको दे दो। मतलब एक आदमी पीठासीन अधिकारी का भाई देखो हम लोग स्वेच्छा से हैं, कोई बात नहीं, ये तारामणि कोड देना है, ये बैलेट पेपर है, ये घड़ी पर मोहर मार दो, या हम घड़ी पर मोहर मार देते हैं। ये खुला मतलब बूथों पर हुआ। हर चुनाव हम लोग जीत गए। अब वही हमारी परीक्षा शुरू हो जाती है।
हम्म।
चुनाव होता है चेयरमैन का, तो जान ही रहे हैं कि चेयरमैन के चुनाव में खरीद फरोख्त शुरू हो जाती है।
हम्म। हम्म।
सारे लोग लगे। उस समय चंदौली बनारस एक में था, तो उस समय कुल उनचास मेंबर थे, तो चौबीस चौबीस मेंबर दोनों तरफ हो गए, अकेले सिंगल हम बचे थे।
अच्छा। हम्म। चौबीस भाजपा, चौबीस सपा।
<laughs> अकेले हम बचे थे।
हाँ। हाँ।
तो बड़ी कोशिश लोगों ने किया, फिर खरीदने के लिए हम कहा नहीं वोट तो हम देंगे, तो जो हमारा काम करेगा क्षेत्र का उसी को देंगे, हम पैसा वैसा हम नहीं लेंगे। बड़ी मनमनिया हुई, हम कहे नहीं। फिर उसी बीच लोग मायावती जी के यहाँ आए, जो लोग पैरवी पैरवी के लिए, तो मायावती <coughs> जी ने हमको बुलाया और कहा <coughs> कि आ, तुझे सपा के खिलाफ वोट देना है, क्योंकि तिरानवे की घटना जो पंचानवे की घटना नहीं हुई थी,
वो दो जून उन्नीस सौ पंचानवे का गेस्ट हाउस कांड हो चुका है तब तक?
पंचानवे हाँ हो चुका था।
अच्छा, क्योंकि वो झगड़ा भी उनका पंचायत चुनाव से ही बढ़ा था।
तो हाँ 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 तो उन्होंने कहा कि तेरे को सपा के खिलाफ वोट देना है, जबकि मैं सपा के पक्ष में वोट देने को तैयार था, क्योंकि उस समय कन्हैया गुप्ता लड़ रहे थे, बहुत सीधे साधे सज्जन थे।
हाँ। हम्म।
तो अब चूंकि भाई नेता का निर्देश था, तो उन्होंने कहा तुम्हें सपा के खिलाफ वोट देना, जाओ, और ये सोच लो कि तुम्हें विधानसभा भी चुनाव लड़ना है तो सोच समझ के वोट देना।
हम्म।
ठीक है बहन जी। मैं आया, पत्नी को लिवा के चला गया दफ्तर।
बहन जी तब तक मुख्यमंत्री हो चुकी थी।
हाँ, मुख्यमंत्री बन चुके थे। फिर मैं गया दफ्तर, पार्टी दफ्तर वहाँ गया तो मंडल अध्यक्ष थे, जिला अध्यक्ष थे, कि भैया ये वोटर हैं, अब जहाँ वोट डलवा लो, हाथ उठवा के डलवाना, हाथ डलवा को, राइटर लगवाना है तो राइटर लगवा लो, कोई हमारे ऊपर ब्लेम नहीं आवे।
हम्म। हम्म।
खैर कन्हैया गुप्ता चुनाव हार गए और
भाजपा जीत गई।
भाजपा जीत गई।
हम्म।
तो <coughs> उसके बाद अब वहीं से क्रेज हमारा बढ़ने लगा।
हम्म।
फिर उपाध्यक्ष का भी चुनाव उस समय हो रहा था, फिर उपाध्यक्ष का चुनाव आया तो फिर हमने कहा नहीं, पार्टी जिसको कहेगी उसी को।
हम्म।
फिर मायावती जी यहाँ यहाँ तक बात पहुँच गई, फिर तो फिर उन्होंने कहा कि नहीं, सपा के खिलाफ वोट देना है, फिर हमने वोट दिया। तो इस तरह फिर छानबे छानबे आ गया, हाँ जिला अध्यक्ष बन गए।
जिलाध्यक्ष बन गए आप।
उसी बीच काम हमने शुरू किया मजबूती से।
ये बताइए अध्यक्ष जी, बीच में रोक रहा हूँ, कांशीराम जी ने जिलाध्यक्ष बनाया था या बहन जी ने? क्योंकि ये सवाल का जवाब आगे जाके हमारे एक सवाल से जुड़ेगा।
<coughs> नहीं, हमारा हमको जिलाध्यक्ष उस समय मंडल पे मंडल अध्यक्ष हुआ करते थे जगन्नाथ कुशवाहा,
जी। हम्म। वो बनारस कमिश्नरी के अध्यक्ष थे।
हाँ कमिश्नरी के अध्यक्ष थे, तो उन्हीं के रिकमेंड पर हमको जिलाध्यक्ष बनाया गया और मायावती जी उस समय चार्ज में हो गई थी।
हम्म। राष्ट्रीय महासचिव और इंचार्ज यूपी और मुख्यमंत्री थी थोड़े समय के लिए।
हाँ हाँ वो हो गई थी। फिर उसके बाद आ, हम जो है अपना जिलाध्यक्ष बने तो काम अपना संगठन का शुरू किए। तो उस समय सभी मंडलों की समीक्षा होते होते बनारस मंडल की आई, मायावती जी समीक्षा खुद ले रही थी। तो जब हमारे ज़िले का नंबर आया तो उन्होंने, तो हमारी आदत थी कि हम काम बहुत लगन से करते हैं, कोई काम करते हैं तो तो हमने वहाँ <coughs> नब्बे वार्ड, आठ ब्लॉक, उस समय सात विधानसभा थी, सब कौन हमारा सेक्टर का अध्यक्ष है, कौन बूथ का है, कौन ब्लॉक का, विधानसभा का, जिले का, कितने नेता हैं, सब हम एकदम दिमाग में रखे थे।
हम्म। हम्म।
समीक्षा हुई, समीक्षा में हम अपने पास हुए और मीटिंग में मायावती ने वहाँ तो कहा ही हाल में, वो एक खुले मीटिंग में एक बड़ी जनसभा थी, उसमें उन्होंने कहा कि हमने <coughs> बारह मंडलों की समीक्षा लिया है और बारह मंडल में जिला बनारस जिले का जिला अध्यक्ष Om Prakash Rajbhar जैसा कार्यकर्ता संगठन करने वाला कोई ऐसा नहीं है। बुला के मंच पर उन्होंने सम्मानित किया कि चलो तुम बहुत मेहनत करते हो और मेहनत से लगो। उसके बाद फिर आ, कुछ चीज़ों को लेके मायावती से हमारा झगड़ा शुरू हो जाता है।
ये कोलसला का चुनाव लड़ने के बाद हुआ या चुनाव से?
नहीं, लड़ने के बाद झगड़ा तो लड़ने के बाद बाद ही शुरू हुआ।
तो फिर ये सब शाबाशी हुई, फिर आप कोलसला से चुनाव लड़े।
हाँ हाँ हाँ, छियानवे में चुनाव लड़ गए।
हाँ,
छियानवे में चुनाव लड़ गए तो चुनाव लड़ने के बाद
दूसरे नंबर पे रहे, तीसरे पे रहे?
नहीं, हम तीसरे बार हम आठ सौ वोट से हम आठ सौ बारह वोट से हमारे थे और चार सौ वोट से उदल जी हार गए थे।
तीसरे। हम्म
और हमारे वो लड़ने की वजह से ही उदल जी हार गए, नहीं तो नौ बार विधायक थे बेचारे।
हम्म।
खैर ये तो खेल था, वो भी हार गए, हम भी हार गए। तो फिर मीटिंग में आने जाने लगे तो आ, फिर उसके बाद आ, कुछ बिंदुओं को लेके मायावती से चकचक हमारी हो गई।
क्या वही सब जानना चाहते हैं?
वो जो <clears throat> Bhadohi जिले का नाम उन्होंने जब बदला तो उस समय <clears throat> हमने कहा तो उन्होंने कहा कि तुम्हारी बिरादरी का नेता सुखदेव रामचल है, हमारे बीच में नहीं है सुखदेव जी, और ये लोग नेता हैं, तुम बहुत मत बोला करो।
हम्म
कि बहन जी सही बात कह रहा हूँ, बोल क्या रहा हूँ, भदोही भरों की राजधानी थी तो उसको जो राजा वहाँ के थे उनके नाम से रख दीजिए।
हम्म हम्म।
तो <clears throat> उन्होंने कहा कि चल बैठ, मतलब उनकी भाषा थी पश्चिम की, हाँ हाँ तेरे को अभी नहीं समझ में आएगा, बैठ तू।
ऐसी बात करती थी।
तो अब चूंकि जिला अध्यक्ष और राष्ट्रीय अध्यक्ष कितना पावर होता ही है, जान ही रहे हैं।
हम्म
फिर मैं बैठा, फिर उसके बाद मामला शुरू हुआ, अंबेडकर ग्राम विकास योजना वाला मामला था, उसको लेके चकचक हुआ हमारा उनका कि जब अंबेडकर ग्राम विकास योजना में अधिकारी उनको भरमा करके सिर्फ जैसे गांव भदौली अंबेडकर गांव हुआ तो सिर्फ चमार बस्ती को ही वो हैंड पाइप, सड़क, नाली, चकरोड, खड़ंजा खाली वहीं देने लगे।
हम्म।
वहीं बगल में ब्राह्मण है, राजपूत है, चौहान है, राजभर है, पाल है, प्रजापति है, तो उनके यहाँ कोई काम नहीं हुआ।
अच्छा, आप कह रहे हैं कि जो अंबेडकर गांव गांव की दलित बस्ती थी उसमें भी जो जाटव बस्ती थी सिर्फ वहीं पे चीजें जा रही थी, क्योंकि तब तक वो दूसरी बार मुख्यमंत्री बन गई थी भाजपा के सहयोग से, छह छह महीने का प्रयोग।
हाँ हाँ, वहीं पे काम जा रहे थे। हाँ हाँ, तो हमारा विरोध इस बात का था कि पूरे गांव को अंबेडकर गांव घोषित करके पूरे गांव में विकास किया जाए।
हाँ,
तो उस पे हाँ, खुले मीटिंग में, यही आपके लखनऊ में जब ये अब तो छात्रावास बन गया है, नहीं तो पहले पार्टी कार्यालय था विधानसभा के बगल में, दारुल सफा में अंदर।
ये सब आप मीटिंग में खुले में बोल रहे थे। जी। हम्म।
तो यहाँ मीटिंग में एक बार मायावती जी ने कहा कि सभी पदों पर खाली अब चमार रहेगा, जाटव रहेगा।
ये मीटिंग में कहा।
मीटिंग में कहा, तो वहाँ मीटिंग में मैं खड़ा हो गया। तो मैंने कहा बहन जी और लोग क्या करेंगे? कहा तुम फिर खड़ा हो गया, बहुत झगड़ा करते हम। नहीं बहन जी बता तो दीजिए, हम लोगों को काम दीजिए, हम लोग कैसे किसी गांव में जाके हम लोग क्या बताएंगे।
हम्म।
कहा चलो तुम लोग इनके साथ सहयोग में रहो। तो खैर फिर डांट के बैठा दिया। तो गुस्सा हमारा उनका बढ़ता गया बढ़ता गया। फिर चुनाव आया छियानवे का।
हम्म।
छियानवे के चुनाव में लोकसभा का चुनाव हुआ तो हम नाराज़ थे। तो उस बीच कार्यक्रम एक लगा, तो हमने कहा कि हम तो मंच पे नहीं जाएंगे।
लोकसभा का चुनाव विधानसभा से पहले हुआ था अध्यक्ष जी, पहले लोक छियानवे का लोकसभा पहले हुआ।
अच्छा, छान अट्ठानवे अट्ठानवे में नहीं, अट्ठानवे में लोकसभा चुनाव हुआ था।
हाँ, अंठानवे का लोकसभा चुनाव।
अट्ठानवे में, हाँ, अट्ठानवे के लोकसभा चुनाव में आ, हमारे यहाँ प्रत्याशी बसपा ने दिया, उस प्रत्याशी के हम पक्ष में नहीं थे।
हम्म।
हमने कहा हम इनके साथ नहीं जाएंगे प्रचार में। खैर उसमें सुखदेव जी हम लोगों के नेता हुआ करते थे, उनके दबाव में, मायावती जी के दबाव में गया और मंच पे हालांकि हमने पार्टी का पक्ष रखा, फिर चले आया। उसके बाद फिर समीक्षा हुई अट्ठानवे के चुनाव।
और आपकी शिकायत पहुंची समीक्षा में कि अंदर खाने आपने विरोध किया।
हाँ, हमारी शिकायत हमारी शिकायत तो चूंकि जब हम जिलाध्यक्ष बने तो उसी समय शुरू हो गई कि जैसे हम, हमारी आदत थी कि जैसे आ, मैट बिछा देते थे, गद्दा बिछा देते थे ज़मीन पर, और सामने दरी बिछवा देते थे, माइक रख देते थे, कचहरी में प्रदर्शन है तो सब लोग बैठो।
जी। हाँ।
तो जो मजबूत लोग थे तो वो लोग कैसे नीचे बैठे, हम लोग सोचे थे कि बड़ा मंच बने, उस पर कुर्सी लगे, हम बैठे, तो भाई उसके लिए पैसा चाहिए, तो पैसा देते नहीं थे, वहाँ खाली शिकायतें करते थे।
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म।
तो कई बार ऐसी घटना हुई, तो उसकी वीडियो, फोटो, अखबार की कटिंग सब ले लेके हम वहाँ हाजिर होते थे लखनऊ मायावती जी के यहाँ कि बहन जी देखिए ये है। फिर उनको बुला के डांटा जाता, तुम लोग खाली शिकायत करते हो, काम नहीं। हमको एक दिन बहन जी बुलाइए, सबको सामने बात होगी। उन्होंने बुलवाया, हमने कहा बहन जी पूछो ये लोग जो शिकायत करते हैं आपके यहाँ, कभी दस रुपया ये लोग मदद नहीं करते, ये लोग मंच बनवा में, कुर्सी लगवा में भीड़ हम ले आएंगे, दरी नीचे हम बिछाएंगे, लेकिन ये लोग मंच बनवाने का काम करें। तो वो अपना क्यों जी तुम लोग मंच उंच में सहयोग नहीं करते हो, अब कर, करते नहीं थे तो कैसे कहें करेंगे।
हम्म।
तो क्या अगले आप अब की बार से बहन जी करेंगे, कहे आज के बाद शिकायत मैंने मैं, मैं नहीं सुनना चाहता, ये सुन लो कि इसके जैसा काम करने वाला व्यक्ति कोई नहीं है, तुम लोग खाली शिकायत करते हो, अब कोई मैं किसी की नहीं सुनूंगी, चलो उठो यहाँ से।
हम्म।
सबको निकाल दिए बाहर। तो अकेले हमको कहा कि देखो सबको लेके चलना है। क्योंकि बहन जी सबको लेके चलना है, जब पैसा रहेगा तभी ना हम मंच बनवाएं, कहाँ से बनवाएंगे।
हम्म।
कहा देखो सब मैनेज करके चलो धीरे धीरे। उनके ठीक। तो विरोध का स्वर हमारे चलता रहा अट्ठानवे के चुनाव के बाद। फिर जब विधानसभा का चुनाव आया 2002 का, बहन जी ने बुलाया, हमने कहा बहन जी चुनाव लड़ना है।
जी, वही कोलसल से।
हाँ, तो कहा नहीं तेरे को चुनाव नहीं लड़ना है और चुनाव जो है अब दूसरा लड़ेगा।
हम्म।
तो हमने कहा बहन जी ये अच्छा काम नहीं है, हम चार आठ सौ वोट से हारे हैं और मैं मेहनत कर रहा हूँ तो चुनाव तो मुझे लड़ना है।
हम्म। हम्म।
कहा नहीं टिकट मिलेगा तो क्या करोगे? हम कुछ नहीं करेंगे। तो फिर टिकट नहीं दिया बहन जी, हम छोड़ दिए पार्टी।
ये 2001 की बात है।
2002 में जो चुनाव हुआ था, हाँ हाँ, तो फिर पार्टी छोड़ दिया।
हाँ, उसके पहले 2001 की बात।
तो उसी बीच डॉक्टर सोनल पटेल जी से भेंट हो गई।
हाँ, यहीं लखनऊ में ही मिल गए थे?
<laughs> नहीं, घर गए तो घर एक बार गए तो हमको समझाए, हम के नहीं अब राजनीति नहीं करेंगे, अब खेती करेंगे।
अच्छा,
<laughs> हाँ, मन खिन्न हो गया था क्योंकि मन नहीं कर रहा था।
इतना मन खिन्न हो गया।
तो फिर दोबारा आए, तिबारा आए तो जबरी गाड़ी में बैठा के एक बनारस चितईपुर कार्यक्रम था, वहाँ ले गए।
हम्म।
कहा मैं सुनता हूँ कि बहुत भाषण बहुत अच्छा देते हो, जरा आज हम सुनना चाहते हैं।
हम्म।
तो खैर वहाँ हमने करीब 20-25 मिनट अपनी बात रखा।
हम्म।
तो वहीं चितईपुर में तो उन्होंने हमको यूथ का प्रदेश अध्यक्ष बना दिया।
चितईपुर में। हम्म। युवा मोर्चा अपना दल।
हाँ, तो प्रदेश अध्यक्ष बना के एक हमको जीप दे दिया।
अच्छा।
जीप लेकर के हम लगे घूमने।
हम्म।
तो गाजीपुर, बलिया, मऊ, आजमगढ़, फैजाबाद, अंबेडकर नगर, गोरखपुर, पूर्वांचल में, हाँ जहाँ जहाँ तो हम अपना लगे करने।
जहां जहां राजभर समाज है।
और फिर अब इनकी मीटिंगों में अब हम जहाँ भीड़ इनके यहाँ 2000 होती थी, अब वहाँ भीड़ 10,000 8,000 की होने लगी।
हम्म।
तो फिर लोगों में उत्साह हुआ। फिर उसके बाद हम इनसे जब गए तो चितईपुर की मीटिंग के बाद तय किए कि आप ये बताइए कि राजभर को कै टिकट देंगे।
हाँ,
तो कहें कि हम 10 टिकट दे देंगे। तो हमके सोच लीजिए कि नेता बहुत झूठ बोलते हैं, नेताओं पर हमारा भरोसा नहीं है, इस नाते हम आपसे कह रहे हैं, कहें आप हमारे ऊपर भरोसा करिए। हम के चलिए। खैर
अपनी सीट के लिए भी बात कर ली थी कि नहीं?
नहीं, हमने 10 की बात किया था उसी में। तो उन वो हमको जब वहाँ चितईपुर मीटिंग हुई तो जब हम लोग बैठे जहाँ जलपान करना था तो उन्होंने हमसे कहा कि ओम प्रकाश जी आपको कोलसला चुनाव लड़ना है, आप तैयारी करो, उसके साथ साथ 9 सीटें अपना और चिन्हित कर लेना।
हम्म। ठीक बात।
तो हमने कहा डॉक्टर साहब सोच समझ के बताइएगा। अरे आप ऐसे कह रहे हो, हमके आपने मुझे प्रदेश अध्यक्ष यूथ का बनाया, इस नाते कह रहा हूँ अब कि आपने कहा है कोलसला तो हम तैयार कर रहे हैं चुनाव लड़ने के लिए, तैयारी करेंगे तो कहीं कोई दिक्कत ना हो आपको। कहने नहीं कोई बात नहीं है, हम अपना लगे काम करते रहे। पूरी पार्टी में हमने अपनी छवि बना ली।
और जितने भी उनके पार्टी के नेता थे, कार्यकर्ता थे, अतीक अहमद जी उसमें प्रदेश अध्यक्ष थे।
हाँ,
तो अतीक जी भी कहें यार इतना काम करते हो, हम तो प्रदेश अध्यक्ष होकर नहीं कुछ कर पाते हैं। हाँ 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 अपना।
वो दूसरे तरह के कामों में व्यस्त रहते होंगे।
तो खैर बातचीत हमारी उनकी होती रही। फिर जब टिकट का टाइम आया तो एक दिन हमने डॉक्टर सोनेलाल पटेल जी की सोलह मीटिंग करा दी कोलसला में, आठ बजे से दस बजे रात तक।
हाँ,
सुबह करीब चार सौ आदमी थे पहली मीटिंग में, दूसरी मीटिंग में आठ सौ हुए, फिर एक हज़ार हुए, दो हज़ार हुए, तीन हज़ार हुए, पाँच हज़ार। दस बजे जो रात रात मीटिंग थी उसमें करीब हमको अंदाज़ा सात से आठ हज़ार लोग थे दस बजे रात। अब उसी दिन उनका पता नहीं दिमाग फिर गया कि तो सब पूरा जोड़े होंगे कि इतना जब इनके पास भीड़ थी तो वोट हमको मिल जाएगा, हम जीत जाएंगे। तो <coughs> उन्होंने सुबह प्रेस वार्ता किया, प्रेस में बोला कि बाप बेटे की लड़ाई होगी। तो खैर हम प्रेस में तो नहीं बोले, जब बाहर निकले फिर हम लोग एक जगह बैठे कमरे में, हमने कहा डॉक्टर साहब ये बात बाप बेटे की लड़ाई कैसी होती है, क्या आप कोलसला लड़ने का मन बना रहे हैं? कहा कहने नहीं ऐसी कोई बात नहीं है।
तो फिर कहा क्यों प्रेस conference में?
<clears throat> हाँ, तो हमने कहा तो वहाँ आपने बोला क्या, उसका अर्थ हमको समझा दीजिए, कहाँ समझ में आ जाएगा। फिर दो दिन के बाद,
तो अंदाजा लग गया आपको कि कुछ।
हाँ हाँ हमको लग गया उसी दिन। फिर जब लखनऊ यहीं लाल बाग में कार्यालय था, फिर दो दिन बाद कार्यालय पर प्रदेश की बैठक हुई, बैठक में आए तो अतीक अहमद हमको अकेले ले गए।
हम्म। हम्म।
तो वो हमको समझाने लगे कि यार सोनेलाल जी कुलसला चुनाव लड़ना चाहते हैं और आप उनको लड़ा दो, हमको तो यही बतिया बनारस क्यों नहीं बोले, हम यहाँ नहीं करते।
हम्म।
तो कहे नहीं वो खुद नहीं कहना चाहते हैं। हमको चलो हम चलते हैं कहते हैं। तो खैर बैठे, तो हमने कहा डॉक्टर साहब आप चुनाव मत लड़िए, हम भी नहीं लड़ेंगे, किसी थर्ड आदमी को लड़ा दीजिए, आप चुनाव लड़ेंगे चुनाव हार जाएंगे।
हम्म।
तो <clears throat> उन्होंने कहा कि लगता है आप ही वोट दोगे। हम कहे नहीं डॉक्टर साहब, देखिए हम दल में हैं, जिम्मेदार व्यक्ति होने के नाते आपसे कह रहा हूँ आप मत लड़िए।
हम्म। हम्म।
कहें क्यों? तो अब चूंकि थोड़ा वही राष्ट्रीय अध्यक्ष थे तो थोड़ा वो गर्म होने लगे।
हम्म।
हम कहे देखिए गर्म मत होइए, और मैं कह रहा हूँ मत लड़िए, और आप बड़ी मेहनत करेंगे तो चालीस हजार वोट पाएंगे और चुनाव हार जाएंगे।
हम्म। हम्म।
कहा लगता है आप ही वोट दे रहे हैं, गिनती करेंगे? हम कहे नहीं, आप चालीस हजार। कहा नहीं चुनाव तो हमको वहाँ लड़ना है, तो हमके इस्तीफा ले लीजिए, हम जा रहे हैं। लिख के इस्तीफा दे दिया। कहा नहीं हम इसको स्वीकार नहीं करते। हम कहे नहीं। तो फिर कई लोग लगे मनाने, अतीक और जो लोग थे कि चुनौआ इनको लड़वा दीजिए, हमके चुनौआ बाद ही खुद पार्टी से निकाल देंगे, एक लाइन बयान आएगा कि पार्टी विरोधी गतिविधियों से निकाला जा रहा है, तो उससे पहले हम स्वीकार कर ले, हम मदद करेंगे इनकी।
हम्म।
तो कहें चलिए पहले इनको लड़ा दीजिए। तो खैर सबकी बात मान के हम चुनाव तक उनके साथ थे। काउंटिंग में रिजल्ट आया <coughs> चालीस हज़ार चौदह वोट, फ़ोन किया डॉक्टर साहब को, वे बधाई हो डॉक्टर साहब, चौदह वोट बेसी आप आ गए। कहें आप व्यंग बोल रहे हो? हम कहे नहीं व्यंग नहीं बोल रहा हूँ, चालीस हज़ार लखनऊ लालबाग चौराहे पर कार्यालय में बोल दिया था कि चालीस हज़ार, चौदह वोट कहाँ से बढ़ गया, अब हमको इसको पता करना पड़ेगा कुलसला में।
<laughs> सुना है उस चुनाव में अमीषा पटेल भी आई थी प्रचार करने, सही बात है क्या?
तो कौन पटेल?
गदर की जो एक्ट्रेस थी।
नहीं ऐसा नहीं, उस समय नहीं था, नहीं वो ऐसा हाँ, अब हमारा जो वोट था हम अपना वोट जितना दिलवा पाए दिलवा पाए।
अच्छा, हाँ, तो ये कुछ पुराने लोग बोले कि बड़ा सब। हाँ, पर आप लगे पूरी मेहनत से।
हमारी पूरी टीम वहीं कार्यालय पर रहना, खाना, गाड़ी घोड़ा लेके प्रचार प्रचार, पूरी कोई कोई दिक्कत नहीं।
हम्म।
फिर दूसरे दिन सुबह देख रहे हैं अखबार में तब पार्टी विरोधी गतिविधियों से इनको निष्कासित।
जिसका आपको अंदेशा था वही हुआ।
हाँ आप तो पहले ही बता दिए थे, खैर उसके कोई गम नहीं। फिर चोर चाड़ के घर चले आए। हम कहे अब अब नहीं कहीं जाएंगे। लेकिन अब चूंकि हमारे लोग जो थे करीब 200 लड़के अपनी उम्र के हमने तैयार किया था पूरे कोलसला में ही चुनाव लड़ने के लिए।
हाँ।
<coughs> तो वो लड़के आए तो कहें कि आप बहुत उदास हो। हम कहे चलो यार सब लोग खेती फेती करके कमाया उमाया जाए, परिवार चलाया जाए, छोड़ो राजनीति। वो सब कहे ना राजनीति तो करनी है। हम कहे <coughs> कैसे करनी है, पार्टी कैसे चलेगी? कहें चाहे जैसे चलेगी। तो वो लोग जीत किए पार्टी बनाने के लिए <laughs> कि पार्टी बनाइए, हमके पैसा कौन देगा, पार्टी चलाने के लिए पैसा चाहता है। हम कांशी राम जी के साथ रह के देख लिए, सोनेलाल जी के साथ रह के देख लिए, <coughs> पैसा हमारे पास नहीं है, हम लोग नहीं चल सकते। लेकिन लोगों की लोगों की जीत बनी।
हम्म।
फिर जीत पर आकर के लोगों ने कहा चलो बनारस चला चलाएंगे, हम लोग बनारस में पार्टी खाली चलाएंगे।
हम्म। कि बनारस भर की पार्टी होगी।
हाँ बनारस की पार्टी है, कम से कम थाना घेरने के लिए झंडा होगा, नेता हमारा होगा।
हाँ। हम्म।
तो जब जीत किए तो हम कहे चलो, तो कुछ लोग राय दिए कि लखनऊ में पार्टी का नाम हम आगे मत बढ़ो, चलो बनारस में सुहेलदेव पार्क है, महाराजा सुहेलदेव राजभर जी का पार्क है, उसी पार्क पे चलो, वहीं घोषणा करके और यहीं अपना झंडा लेके घूमो सब लोग।
जी। हाँ।
तो अब हो गया। तो उसके बाद तो कुछ लोग कहें कि कार्यक्रम कचहरी पर हो जाए, तो हमने कहा हो जाए। तो संजोग ऐसा बैठता गया, ऊपर वाले की माया ऐसी थी कि एक राजभर टेंट नया नया दुकान खोला था, उससे भेंट हो गई। तो कहा भैया हमारा प्रचार हो जाए, हम पैसा बिना पैसा का टेंट लगा दे।
अच्छा।
उस समय नया ये मैट वाला सिस्टम नया नया शुरू हुआ था, तो उसके यहाँ आया हुआ था।
जी।
तो कहा कि हमको लेबर का पैसा दे दीजिए, हम पूरा टेंट आपका वो लगा देंगे। हम कहे चलो लग दे कचहरी पर।
कचहरी में।
तो पूरा कचहरी पर पूरा टेंट लगा करके वो मैट लगा दिया। अब जो देखे तो पार्टी तो जानता कोई नहीं था। तो बैनर हम लगवाए थे तो लोग ये देखे कि <coughs> कांग्रेस की मीटिंग है, भाजपा की मीटिंग है, अंदाजा, जबकि बैनर लगा है, सब कुछ है।
अंदाजा लग रहा था। अच्छा, तब भारतीय समाज पार्टी नाम था या सुहेलदेव जोड़ दिया था?
हाँ भारतीय समाज पार्टी नहीं, भारतीय नहीं, हाँ कमीशन में जाकर जोड़ा, भारतीय समाज पार्टी नाम था।
नहीं जोड़ा था ना, वो तो कमीशन में जोड़ा था जाकर। हम्म। हम्म।
तो फिर जब लोगों, लोग जुटे, पूरा कचहरी एकदम खचाखच भर गया।
हम्म।
समझिए कि आ, करीब हम लोगों ने सात सौ गाड़ी की थी हाँ उस समय।
अच्छा।
तो जितने तो सबको हमने कहा कि पहले तो तुम लोग गाड़ी करो अपने घर का गांव में, तो कोई दो, कोई तीन, कोई एक, इस तरह इस तरह तीन सौ गाड़ी तो हम लोग चार दिन में कर डाले। फिर हुआ कि किस गांव में गाड़ी नहीं चलो उसमें किया जाए, तो सब लोग बांट करके काम किए।
शक्ति प्रदर्शन था ये।
हाँ, तो कि पार्टी चलेगी नहीं चलेगी, क्या रुझान आ रहा है।
हम्म।
खैर उसका रुझान हम लोगों को मिला। उसी बीच वहीं एक लड़का मिला बलिया का, कहा हमारे यहाँ कार्यक्रम दे दीजिए। हम कि नहीं भैया, हम लोग जहाँ बाहर नहीं जाएंगे, हाँ बनारस तय किए हुए हैं।
हम तो बनारस का तय किए हैं। हम्म।
फिर उसके बाद लोग जिद करने लगे कि गाजीपुर ही हम लोग कह रहे हैं कुछ करना नहीं है तो भाषण देना है तो क्यों नहीं चलते हैं। हम कि हम नहीं जाएंगे, आप ही लोग कहो बनारस पार्टी चलाना है। फिर जीत किए तो फिर और नेताओं को भेजा कि जब जीत किए तो तुम ही लोग जाओ। ये लोग गए, जब वहाँ भाव हाव भाव देख के आए तो कहें साहब गाजीपुर के कवर किया जाए। हम कहे चलो अच्छा चलेंगे। फिर गाजी हाँ, बढ़े।
एक जिला और सही बगल का।
फिर लोग बलिया के दबाव बनाने लगे, हम कहे नहीं भाव हम नहीं जाएंगे। फिर लोगों का मन बढ़ा तो फिर बलिया चले गए। फिर बलिया गए तो इधर आजमगढ़ के लोग दबाव बनाने लगे, फिर जौनपुर दबाव बनाने लगे, अम्बेडकर नगर दबाव। <coughs> तो लोगों के दबाव में जिले बढ़ते गए, बढ़ते गए, बढ़ते गए। उसके बाद तो हम लोग फैलते चले गए और पार्टी को ले गए। उसी बीच जब बीच में एक दौर आया, मुलायम सिंह समझौते के लिए बुलाए।
हाँ, उस पे आएंगे, लेकिन उसके पहले अध्यक्ष जी, जो पहला चुनाव था आपका चिरई गांव से था, नई पार्टी के सिंबल में।
जी हाँ, पहला चुनाव चिरई गांव से हम लोगों ने बाई इलेक्शन हम लड़े।
हाँ, बाई इलेक्शन हुआ था। रामजीत राजभर जी का निधन हुआ था मेरे ख्याल से।
हाँ, हाँ, उनके लड़के का, अनिल का, हाँ हाँ अनिल लड़े निधन के बाद तो लड़े थे, तो हम लोगों ने वहाँ
हाँ, ये अनिल लड़े थे, रामजीत जी का निधन निधन हुआ था। हाँ, ये वही अनिल राजभर हैं जो इस समय भारतीय जनता पार्टी की तरफ से रामअचल राजभर जी के विकल्प के तौर पर पेश किए जा रहे हैं और मंत्री भी हैं योगी सरकार। उसी वही महकमा दिया है जो आपके पास था।
हाँ वही, हाँ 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 तो हम लोग एक उमेश राजभर को प्रत्याशी बनाए।
हाँ जी।
तो समाज के लोगों ने कहा कि आप यहाँ चुनाव मत लड़िए अभी।
हाँ।
तो हम लोगों ने कहा कि क्यों? कहा ये चुनाव जीत जाएगा, सपा से लड़ रहा है।
हाँ।
तो हमने कहा ये नहीं जीतेगा, वीरेंद्र सिंह चुनाव जीत जाएंगे यहाँ। तो लोग कहें कि कैसे आप कह रहे हैं? हम हम कह रहे हैं ना, वीरेंद्र सिंह का वोट बसपा का वोट जोड़ेंगे तो चुनाव जीत जाएंगे, वो ये हार जाएगा।
हम्म।
लोग नहीं माने। फिर हमारे ऊपर दबाव बनने लगा तो हम लोग पर्चा तो भर दिए। हम लोगों ने कहा कि हम वोट लो ही मांगेंगे, हम लोग मोटरसाइकिल से दिन भर खाली सड़किए पे घूम के झंडा लेके दिखाएंगे, गाड़ी में बांध के हसन उसन करते रहेंगे। खैर हम लोग वही करते रहे। दो सौ अठहत्तर वोट हम लोगों को मिला और अनिल राजभर जी चुनाव हार गए।
हम्म। हम्म।
तब हम लोगों से पूछे, हमको क्यों जी, हम तो कह रहे थे कि हार जाएगा नहीं जीतेगा, दुविधा में दोनों गई, माया मिली न राम। अगर पार्टी कोड दी होती तो पार्टी खड़ी होती ना।
हम्म।
तो फिर सौ लोगों ने स्वीकार किया कि नहीं ठीक कह रहे हैं। फिर उसके बाद आ गया सैदपुर का बाई इलेक्शन।
हाँ।
तो उस समय जब बाई इलेक्शन आ गया तो हमने एक चौहान जी को लड़ाया, आ, नाम याद नहीं आ रहा है चौहान जी का, तो उनको मैदान में उतारा।
जी।
तो उस मैदान में हम लोगों ने मजबूती से लड़ा, तो हम लोगों को नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे वोट मिला वहाँ।
हम्म।
तो मन बढ़ाया और कि यार तो पार्टी कोर्ट मिलने लगा। फिर कार्यक्रमों में हम लोगों के लोगों की भीड़ आने लगी, तो भीड़ आने लगी तो फिर ये हुआ कि चलो अच्छा अब आगे और थोड़ा बढ़ाया जाए।
हम्म।
तो फिर बात बढ़ते बढ़ते उसी बीच आ, आ, समाजवाद हाँ पार्टी के रजिस्ट्रेशन पे हम लोगों को आपत्ति आई कि आ, इस इस नाम इस एक हाँ पहले से है।
हम्म। रजिस्ट्रेशन भी हो गया कमीशन के साथ। हम्म। हम्म। भारतीय समाज पार्टी तो पहले से है।
तो फिर जो वकील थे तो उनसे पूछा गया तो तो उन्होंने कहा कि इसके आगे कुछ जोड़ दिया जाए, कोई कुछ भी जोड़ दिया जाए।
हम्म।
तो हमने कहा हम जय सुहेल देव जय सुहेल देव करते हैं तो सुहेल देव जोड़ दे, क्या दिक्कत है।
हाँ।
तो फिर हमने उसके नाम के आगे सुहेल देव जोड़ दिया, तो उस पर हमको मान्यता मिल गई।
हाँ।
तो जब मान्यता मिल गई तो फिर उसी पर हम लोग चुनाव शुरू कर दिए। तो उसी दौरान फिर हम लोग दो हज़ार सात दो हज़ार सात में फिर राहुल गांधी के यहाँ से हमारे यहाँ गए, वो सलमान खुर्शीद जी प्रदेश अध्यक्ष थे और राजेशपति त्रिपाठी जी
राहुल गांधी मिलने के लिए बुलाए थे। हाँ। हाँ। सलमान खुर्शीद प्रदेश अध्यक्ष थे कि निर्मल खत्री थे फैजाबाद?
प्रदेश अध्यक्ष नहीं, प्रदेश अध्यक्ष थे वही सलमान, वो प्रभारी थे, निर्मल खत्री प्रभारी थे, बाद में वो अध्यक्ष बने उनके बाद।
सलमान खुर्शीद, निर्मल खत्री, हाँ। अच्छा।
तो वो जैसे भगवान राम का दूत बन करके हनुमान जी जाते थे जहाँ, उसी तरह जब उनको सोनिया जी ने अपना दूत बना के भेजा तो सलमान खुर्शीद को, तो राजेशपति जी से हमारा संबंध पहले से था।
हाँ। सलमान खुर्शीद को,
तो उन्होंने कहा कि हमारी पार्टी के प्रदेश बनारस, जी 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 जी, तो फिर उन्होंने हमसे कहा कि हमारी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष मिलना चाहते हैं आपसे।
राजेश पति त्रिपाठी, कमलापति त्रिपाठी जी के परिवार के, जी। हाँ।
तो हम कहे क्यों मिलना चाहते हैं, कहा मिल लीजिए। तो फिर बनारस एयरपोर्ट पर हम लोग गए, तो वहीं मुलाकात हुई। खैर ये कहूँगा कि वो मर्द आदमी है, आज भी मैं मानता हूँ।
हम्म।
मिले तो यही शब्द उन्होंने कहा कि देखो मैं आपसे हाथ जोड़ के कहता हूँ राजभर, मैं सोनिया जी का दूत हूँ।
हम्म।
जैसे भगवान राम ने अपना दूत हनुमान जी को भेजते थे, यही शब्द थे, और मैं उनका दूत हूँ और मुझे भेजा गया आपको सोनिया जी के दरबार में ले चलने के लिए।
यही उनके शब्द थे। हाँ। हम्म।
उनके काम क्या है? कहा पार्टी आपसे समझौता चाहती है। उनके क्यों? कहा भाई अब वहाँ चलो, अब हम हमको जो काम मिला उतना बता रहे हैं।
हमने संदेशा दे दिया।
हाँ, लेकिन हमारी एक शर्त होगी भैया, हमारे पार्टी बहुत घाक पार्टी है, विलय मत करना, ये सलमान जी ने कहा कि
ये सब आप बोल रहे हो कैमरे पे, अब सलमान खुर्शीद को दिक्कत होगा वहां।
अरे कैमरे बोल रहा नहीं नहीं, कोई नहीं, कोई दिक्कत नहीं, जो सच बात है मैं सच बोल रहा हूँ।
तो उन्होंने कहा हमारी पार्टी घाघ पार्टी है।
हाँ नहीं नहीं, उन्होंने कहा कि बड़ी पार्टियां छोटी पार्टियों को जब पा जाती हैं तो लालच प्रलोभन दे करके अपने साथ विलय कराती हैं। विलय मत करना, सब कुछ कर लेना लेकिन विलय मत करना।
हम्म।
अगर विलय कर लोगे तो खत्म हो जाओगे और पार्टी तुम्हारी रहेगी तो हमारे जैसे कई सलमान सिफारिश करने आएंगे।
हम्म।
उनकी बात आज भी मुझे याद रहती है।
हम्म।
तो खैर मैं उनके साथ दो दिन के बाद उन्होंने समय हमसे हमने दिया, हमके आज कल हमारा कार्यक्रम है, परसों हम आएंगे। तो फिर राजेशपति जी लिवा के आए, दिल्ली पहुंचे, गए वहाँ दरबार में, फिर घंटों बातचीत हुई सोनिया से, फिर आना जाना लग।
दिल्ली पहुंचे जी। सोनिया जी से घंटों बात हुई।
हाँ हाँ हाँ, पहले तो अब चूंकि वो भाई अंग्रेजी ज़्यादा ज़्यादा जानती हैं, हम हिंदी जानते हैं, तो पहले तो इंग्लिश में बात शुरू किया कि what is your name, हमके sir my name is Om Prakash Rajbhar.
अच्छा जी। हाँ। हम्म। हम्म।
तो फिर कहा कि who is Rajbhar, उनके राजभर is a caste.
हम्म।
अब वो शुरू की तो उनका जवाब दे देते, फिर हमने कहा मैडम मैं भारतीय हूँ, आप इंडियन हैं।
क्या बात है, आपने तो सूत्र वाक्य कह दिया जी।
<laughs> मैं हिंदी ज़्यादा जानता हूँ, आप अंग्रेजी ज़्यादा जानती हैं, हिंदी में हम ज़्यादा समझा पाएंगे आपको।
हम्म।
तब उन्होंने हंस के कहा कि ठीक राजभर। तब हिंदी में बातचीत हमारी उनकी होने लगी। सलमान जी बैठे थे, राजेशपति जी बैठे थे, बहुत नहीं नहीं किसी की किसी की जरूरत एकदम समझ में, वो जो बोल रही थी हमको भी समझ में आ रहा था, हम जो बोल रहे थे तो <clears throat> बात समझ में आई।
हाँ, तो अनुवादकों की जरूरत पड़ी या वो उनको समझ में आ रही थी? नहीं नहीं, आपको तो आएगा ही आप।
तो उन्होंने कहा कि नहीं ठीक है। तो उस समय हमने ये शर्त रखी थी कि हमको न सीट की झगड़ा है न कुछ झगड़ा है, हमको हमारी बिरादरी को अनुसूचित जाति में शामिल करने का एक प्रपोजल है।
हम्म। मांग चल रही है।
हाँ, ये पेपर है, आप इसको देख लीजिए। उन्होंने पेपर देखा, सलमान जी देखे, राजेशपति जी देखे और उनके उस समय अहमद पटेल जी थे, तो उनको उन्होंने दिखाया।
हाँ, पॉलिटिकल सेक्रेटरी थे।
हाँ, तो उनको दिखाया, तो वहाँ ये तय हुआ कि नहीं ये काम हो जाएगा आपका। तो हमने कहा हो जाएगा तो हम आपके साथ हैं। कहा ठीक है राजभर, जाओ काम शुरू करो। तो पहली मीटिंग हम लोगों ने चंदौली में रखा, जिसमें सलमान खुर्शीद जी गए और, और राजेश मिश्रा सांसद <coughs> बनारस बनारस और वो राजस्थान के जो वर्तमान मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत जी गए।
हम्म। बनारस से थे। अशोक गहलोत। हम्म।
अब वहाँ एक अजीब घटना घट गई।
हम्म।
जब कार्यक्रम शुरू हुआ तो चारों तरफ खूब धुआंधार बरसात हो रही है। अब जहाँ कार्यक्रम है हल्का बूंदाबांदी हुई, तो सलमान जी ने कहा कि क्या भाई राजभर कार्यक्रम तो नहीं होगा? हम कहे यहाँ पानी पड़ेगा नहीं, अब कार्यक्रम चलेगा हम लोगों का, ठीक ठाक होगा, कोई दिक्कत नहीं, आप शुरू करिए। कार्यक्रम सब कुशल हो गया। जब वहाँ से निकले तो सलमान जी गाड़ी में बैठे, हम भी बैठे, तो कहना है राजभर जी इंद्र भगवान से दोस्ती है कहा। <laughs> हमने कहा नहीं दोस्ती नहीं है, हम मनाते हैं कि भाई ये भोलेनाथ ये गरीबों का आंदोलन है, इसमें थोड़ा मदद करो। तो मदद करते हैं, इंद्र भगवान भी खुश हो जाते हैं, सबके मालिक वही हैं।
तो कहें यार गजब है, हम तो देखिए ये सड़क के किनारे इतना पानी बह रहा है और एक किलोमीटर बाद बरसात हो रही है और खाली जहाँ कार्यक्रम था वहाँ बरसात नहीं हो रही है, ये तो अजब गजब का खेल है। खैर फिर हम लोग आए, हम लोग बड़े कार्यक्रम किए। कार्यक्रम करते करते <coughs> लास्ट टाइम में उन्होंने प्रयास किया, फिर राहुल जी से बराबर समझिए कि बत्तीस बार सोनिया जी से मिले थे, बत्तीस बार उस पीरियड में, और करीब उनतीस बार राहुल जी से वार्ताक्रम होता रहा, चलता रहा।
बत्तीस बार। हम्म।
राहुल जी ने भी प्रयास किया। उस समय बी एल जोशी यहाँ राज्यपाल थे और आरजीआई के यहाँ से लेके उस मीरा कुमार समाज कल्याण मंत्री थी केंद्र में।
हम्म। जी।
तो बड़ी पहल हमने किया कि किसी तरह समाज का कल्याण हो जाए।
हम्म।
लेकिन आरजीआई ने कहा कि ये प्रपोजल, ये प्रस्ताव जब तक प्रदेश सरकार नहीं देगी तब तक केंद्र नहीं कर सकती।
ये राहुल गांधी ने कहा।
हाँ, और आरजीआई ने भी, आरजीआई ने भी कहा, रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया ने भी इस बात को बताया। तो फिर राहुल जी ने फोन, फोन किया जोशी जी को, राज्यपाल जी को, कि ये जा रहे हैं Om Prakash Rajbhar जी, इनसे मिल के जो ये कह रहे हैं इसको मायावती से बात करके अब करा दो।
हम्म।
फिर मैं लेके आया तो राज्यपाल के हम लोग मिले, तो करीब चालीस मिनट तक हमारी उनकी बात हुई। उन्होंने भी सारा पेपर देखा, समझा उमझा, फिर मायावती से बात की हमारे सामने ही। तो <coughs> मायावती ने पाँच सात मिनट के बाद इनकार कर दिया कि नहीं, ऐसा प्रस्ताव हम नहीं बना के भेजेंगे। जब मना कर दिया कि नहीं हम करेंगे, तो राज्यपाल जी ने कहा भाई मायावती जी तो मना कर रही हैं, करना तो उनको है, तो अब हम क्या करना, हम के तो राहुल जी को बता दीजिए। खैर उन्होंने लव कुमार पटेल उनके प्रमुख सचिव थे, उन्होंने फ़ोन मिलाया, बात किया, बताया। तो फिर उन्होंने कहा कि ठीक है राजभर को दिल्ली भेज दो। तो फिर हम और राजेशपति जी फिर फ्लाइट पकड़े और चले गए दिल्ली।
हम्म।
फिर रात को हम लोग करीब नौ बजे मिले तो पूरी बात बताए। तो कहें अब दूसरा कोई ऑप्शन बताओ। तो फिर हमने कहा हमारी बिरादरी एसटी में आती है, डी नोटिव ट्राइब्स में हम आते हैं, तो अकेले हमारी बिरादरी के, चूँकि उसमें निषाद, बिंद, केवट, मल्ला, पाल, प्रजापति, कुम्हार, सत्रह जातियों का मामला था।
हम्म। अच्छा। हम्म।
तो <clears throat> जब हमने वहाँ प्रस्ताव रखा कि हम डी नोटिव ट्राइब्स में आते हैं, हम एसटी में जा सकते हैं, तो क्यों ना हमको एसटी में कर दिया जाए।
राजभर समाज को।
हाँ, तो आ, तो उन्होंने कहा कि होगा कैसे, हम कहे आरजीआई। फिर उन्होंने फ़ोन किया आरजीआई को कि सुबह दस बजे, तो फिर दस बजे आरजीआई दफ्तर हमको बुलाया गया। हम फिर सलमान खुर्शीद दो लोग गए, तो वहाँ बातचीत हुई। तो फिर उन्होंने कहा कि हो जाएगा, लेकिन वही प्रोसीजर यहाँ ये भी है, वहीं से भी हाँ भेजना पड़ेगा।
मायावती जी को प्रस्ताव भेजना पड़ेगा प्रदेश से, क्योंकि वो मुख्यमंत्री हैं।
तो बाधक यहाँ बनने लगी कि सरकार नहीं है, और वहाँ से हम लोग आरजीआई से निकले तब तक सूचना चुनाव आयोग के सूचना जारी हो गई चुनाव की।
हम्म।
तो फिर ये हुआ कि अब क्या किया जाए, तो राहुल जी ने
लेकिन ये आप जिस कार्यकाल की बात कर रहे हैं, अगर वो, हाँ तो वो तो 2007 में जीत के सत्ता में आई, उसके पहले तो मुलायम सिंह यादव थे,
2007 नहीं नहीं मायावती की सरकार थी,
तो फिर तो वो तो विधानसभा चुनाव जीत के सरकार बनी थी ना
नहीं तो ये छः में सात महीने आए थे सरकार।
सरकार। अच्छा, उसके बाद ये गठबंधन की बातचीत चल रही थी, तो फिर 2009 के चुनाव का ऐलान हुआ।
हाँ। नहीं, 2007 के चुनाव के पहले की घटना है,
मैं अध्यक्ष जी, मेरी क्वेरी ये है, 2002 में विधानसभा के चुनाव हुए, मायावती जी की भाजपा के समर्थन से सरकार बनी, सरकार चली कुछ महीने, फिर भाजपा ने समर्थन वापस लिया, फिर कुछ महीने यहाँ पे अवरोध रहा, फिर मुलायम सिंह यादव जी की सरकार बनी जो 2007 तक चली।
सरकार बनी। हम्म हम्म हाँ। हम्म।
फिर विधानसभा चुनाव हुए और उसमें मायावती जी की सरकार पहली बार पूर्ण बहुमत से आई और उन्होंने चौथी और आखिरी बार मुख्यमंत्री के पद की शपथ ली। तो अगर मायावती जी मुख्यमंत्री हैं तो विधानसभा चुनाव हो चुके हैं
नहीं, 2005 में, 2002 से 2005 तक का कार्यकाल था चुनाव का।
जी।
उस समय मायावती जी मुख्यमंत्री थी, हमको अच्छी तरह याद है।
नहीं तो वो बहन जी तीन साल नहीं रही मुख्यमंत्री, 2002 से 5 नहीं रही,
जो भी रहा और उस समय वही थी, मायावती जी मुख्यमंत्री थी, हमको याद है।
ये या तो फिर ये 2003 की बात होगी।
नहीं, तीन चार पाँच, हमको याद है मायावती जी मुख्यमंत्री थी, याद इतना याद है।
हम्म। हाँ, तो फिर तो ये सात के बाद की बात है।
हाँ, और नहीं, तो विधानसभा चुनाव का टाइम था, हमको खूब अच्छी तरह याद है। विधानसभा चुनाव की बात हो रही। अब यह हो सकता है हमारे दिमाग से बात उतर रही हो, लेकिन मायावती जी मुख्यमंत्री थी, वर्ष हमको हो सकता है।
हाँ, तो वो दो, क्योंकि वो 2007 में, हाँ जी ठीक है, तो फिर बात अटक गई।
हाँ, तो हाँ, तो फिर राहुल जी ने बुलाया कि अब तो चुनाव की सूचना जारी हो गई, एक काम करो कि हाँ, सरकार बनेगी फिर तो।
हम्म।
तो खैर उसी बीच फिर वही बात आ गई कि विलय कर लो, यही सीट ले लो। हम कहे देखिए राहुल जी, हम लोग सरकार नहीं बना सकते। 2009 के चुनाव के लिए हम लोग डेढ़ लाख, पौने दो लाख, दो लाख तक वोट पा जाएंगे पार्लियामेंट में। पूर्वांचल में हम आपको कम से कम 25-26 लोकसभा सीट पर उस स्टेज पर आपका वोट हमारा वोट मिलके इतना पहुंच जाएगा, तो 9 के चुनाव में हम लोग मजबूती से लड़ लेंगे। तो खैर वो नहीं माने, तो कहें कि तब एक आध दो सीट लड़ लीजिए और लोगों को हमारी पार्टी से लड़वा दीजिए। तो हमको गुस्सा बढ़ा, हम कहे कि जीतना है नहीं, चलो अकेले लड़ेंगे।
कुछ एक लैपटॉप वाला प्रसंग हुआ था, वो क्या हुआ था?
हाँ, हुआ था वहाँ, हुआ था। वही जब हम सीट की बात आने लगी तो जैसे चिरई गांव की बात आई तो उन्होंने कहा कि हम तो रोड शो करके जीत लेंगे।
हाँ। हाँ।
घोसी की बात आई तो क्या हमारा हमारे बड़े नेता हैं, आ, उसको हम कैसे दे दें आपको। कई सीटों पर हमारा उनका डिस्कस हुआ था, तो वो देने को तैयार नहीं थे।
हम्म।
तो फिर हमने कहा कि छोड़ दो, जाने दो, चुनाव के बाद हम आपसे मिलेंगे और फिर बताएंगे।
हम्म।
चुनाव के बाद हम गए, दिल्ली गए थे निर्वाचन, कुछ काम था तो समय, समय से खाली हो गए। तो हमने फ़ोन किया राहुल जी को, तो कहा आइए बैठे हैं, तो गए तो मुलाकात हो गई।
अच्छा, सीधे आपकी बात होती थी, डायरेक्ट नंबर।
हाँ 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 डायरेक्ट नंबर था। एक बिहार का उनका कनिष्ठ था, वही नंबर था उसी हाँ हाँ।
कनिष्क सिंह, हाँ
तो गए बैठे तो हालचाल हुआ, तो हम क्या वो आपका बिहार वाला कहाँ गया जो लैपटॉप चलाता था?
हाँ।
तो कहा वो बुलाओ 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 जी, तो बुलाए तो आ गया। तो हम कहे कि वो लैपटॉप अपना ले आओ।
हम्म।
तो हम कहे जरा घोसी खोलो, घोसी खोलो जरा, तो घोसी विधानसभा जरा खोलो।
हम्म।
राहुल जी कहें क्या? हम कहे नहीं उसको जरा देख लीजिए जो आप रोड शो करने गए थे। तो खोले तो 800 वोट, हमारा उनतीस हज़ार वोट, हमारा जो प्रत्याशी लड़ा उनतीस हज़ार और उनका प्रत्याशी पाया 800।
जी। हम्म।
हम कहे जरा आप चलो चिरई गाँव जहाँ रोड शो पे फोकस था, तो उसको जब खोला तो वहाँ तेरह सौ वोट मिला था उनको, हम पाए थे पैंतीस अड़तीस हज़ार कुछ वोट।
हम्म। हम्म।
तो <clears throat> फिर उसके बाद तीन चार सीटों पर जो हमने दिखाया था, कहा छोड़ो अब जो हो गया हो गया। हमके नहीं आपको हम समझा रहे थे तो आप नहीं माने।
हम्म। हम्म।
देखिए यही सब चीज़ें हैं कि धरातल पे हम लोग हैं, आप लोग विरासत में राजनीति में हो, हम लोग धरातल पे मेहनत करके राजनीति में आ रहे हैं।
हम्म।
अगर हम धरातल पे काम नहीं करते तो आप अपने दरबार में हमको नहीं बुलाते।
हम्म।
हमारे जैसे बहुत लोग हैं Om Prakash Rajbhar के नाम से, तो जो भी हो खैर कोई बात नहीं। हमारा मकसद था कि हमने आपसे कहा था कि हम चुनाव बाद मिलेंगे, तो अब एहसास हो गया ना कि नहीं नहीं राजभर जी मुझे मालूम हुआ कि चुनाव के दौरान ही मुझे पता लग गया कि आप जो कह रहे थे वो सही कह रहे थे और गलत डिसीजन हो गया हम लोगों का। खैर चलिए कोई बात नहीं। फिर वहाँ से हम चले आए। आने के बाद अपना <coughs> फिर मुलायम सिंह कोशिश किए, मायावती कोशिश की कि आ जाओ मेरी पास,
तो कोशिश क्या की है, वो तो आपने आजमगढ़ वाले चुनाव में मुलायम सिंह जी को समर्थन दिया था ना।
समर्थन दिया। हाँ यही बात है ना, जैसे मुलायम सिंह जी ने हमसे कहा कि ओम प्रकाश जी एक काम करो कि आगे आने वाले दो हज़ार नौ के चुनाव में हम आपको दो सीट देंगे, आप इसमें हमारा समर्थन कर दो।
हाँ। ये नेताजी ने खुद कहा था।
हाँ नेताजी ने खुद कहा था, अमर सिंह जी उस समय उसी पार्टी में थे।
हाँ। हाँ।
तो हमने कहा ठीक है बा, हम लड़ करके कितना वोट पाएंगे, साठ हज़ार सत्तर हज़ार, अब संसाधन है नहीं तो हमको सहारा जरूरत है।
हाँ। ठीक बात।
तो उस समय आजमगढ़ और खलीलाबाद बाई इलेक्शन था, तो फिर हमने समर्थन दे दिया। समर्थन के बाद आ, चुनाव हुआ। चुनाव के बाद मुलायम सिंह ने यह बात कहा कि ओम प्रकाश जी आपके बदौलत हमारी पार्टी का इज्जत बच गई, नहीं तो हमारी जमानत जब्त हो जाती पार्टी की, तो बड़ी बदनामी होती।
हम्म।
चलो हम लोग मिल के लड़ा जाए। खैर फिर चुनाव आया तो अमर सिंह जी का फोन गया।
अच्छा, तब बसपा की सरकार चल रही थी कभी, फिर बहन जी ने खबर नहीं भिजवाई कि चलो आ जाओ वापस?
नहीं नहीं,
नहीं। अच्छा।
उनके यहाँ आदत है कि जिसको निकाल दिया या जो छोड़ के चला गया तो उसको नहीं पूछती है।
हम्म। भाई कई लोग तो फिर लौट लौट के गए थोड़े थोड़े समय के लिए।
जो वो लोग हैं अपना जुगाड़ पानी बना के जाते हैं आते हैं, ये तो राजनीति है, लेकिन हम नहीं गए। फिर उसके बाद <coughs> हम जो है लोग विलय कराने के मूड में कभी बसपा बसपा भी प्रयास की कि हमारी पार्टी में विलय कर लो, और सरकार थी तो आ, मंत्री बना देंगे, ये कर देंगे।
हम्म। अच्छा, तो देखिए आया ना मैसेज, यही तो पूछ रहा था।
हाँ, तो हमने कहा कि नहीं, हम ऐसा नहीं करेंगे, विलय नहीं करेंगे, समझौता कर सकते हैं। तो फिर वो हाँ हाँ मिले थे।
बहन जी से मिले थे आप उस समय?
फिर उसके बाद हाँ, फिर उसके बाद बैक हुए तो फिर मुलायम सिंह ने सरकार बनी तो उस समय भी उन्होंने कहा कि आप विलय कर जाओ, हमारी पार्टी में आ जाओ, एमएलसी बना दूंगा, हाँ कैबिनेट मंत्री बना दूंगा।
अच्छा, ये लखनऊ में मीटिंग हुई 2012 में।
हमने कहा देखिए हमारा मकसद मंत्री बनना नहीं है, हमारा मकसद जब पार्टी रहेगी <coughs> पार्टी रहेगी
हम्म। जी।
तभी हम आपसे बात कर सकते हैं। आपकी पार्टी ज्वाइन कर लेंगे तब तो हम आपके कार्यकर्ता बन जाएंगे, तब हम बात नहीं कर सकते हैं।
हम्म।
तो खैर वो नहीं, हम नहीं तैयार हुए।
अच्छा, ये बताइए, बहन जी एक तरफ आपसे कह रही थी विलय कर लो, फिर लाठी भी चली थी 2010 में आपके ऊपर बनारस कलेक्ट्रेट में,
आ, हाँ, तीन जनवरी, तीन जनवरी को कलेक्ट्रेट पे चली थी।
कमिश्नरेट में। हाँ। हम्म।
असल में वहाँ घटना घटी कि सरकार थी और एक सुबह आठ बजे जेसीबी लगा करके बसपा का एक नेता पक्का मकान कच्चा मकान और वो गिरा दिया, चूँकि वो बाधक था उसके घर के सामने था, तो गिरा के वो मेन हाईवे पे आना चाहता था, तो सरकार के घमंड में अब भाई जेसीबी लगा दिया, गिरा दिया।
हम्म। हम्म।
तो उसी को लेकर के हम लोग करीब हमको अंदाज है कि सात दिन धरना चला कि भाई जाड़े का दिन है, इनको कहीं रहने के बसने का दे दो, ज़मीन एक बिस्सा कहीं दे दो, या इनको कहीं टेंट पे ऐसी व्यवस्था कर दो ये रहें।
हम्म। हम्म।
तो नहीं सुना तो फिर धरना चालू कराए। तो फिर हम तीन तारीख को हम खुद चले गए।
हम्म।
तो उस समय हमारे दो नेता जो राजभर बसपा में थे, ये लोग जा करके सर्किट हाउस में बैठ करके प्री प्लानिंग वहाँ लाठी चार्ज करवाया। फिर हम लोग अपना भाई उसमें भिड़न हुई, फिर हम ना वो लोग जेल गए, तेरह दिन जेल में थे, फिर जेल से छूट के आए, फिर अपना आंदोलन चलाते रहे। <coughs> उसी बीच हम बहुत प्रयास किए कि बसपा से समझौता हो जाए, सपा से हो जाए, लेकिन कोई तैयार नहीं हुआ।
मुख्तार अंसारी तैयार हुए फिर 2012 में।
हाँ, मुख्तार अंसारी जो उनकी कौमी एकता दल बनी, तो उन्होंने कहा कि हमारे आपका समझौता हो जाए। हम कहे हो जाए, क्या दिक्कत है। तो उनकी पार्टी समझौता करके हम लड़े तो लगभग वो पचास हज़ार वोट हम पाए, हम चुनाव हार गए, वो चुनाव जीत गए।
हम्म। हम्म। जहूराबाद से लड़े थे आप, तीसरे नंबर पे रहे, अड़तालीस हजार आठ सौ पैंसठ वोट।
हम जहुरा, हाँ, अड़तालीस हज़ार आठ सौ, हाँ, लगभग उनचास हज़ार वोट मिला था हमको। तो
उनकी पार्टी के दो जीत गए थे, कौमी एकता दल के, और वो खुद।
हाँ, उनके भाई, उनके भाई और वो दोनों लोग जीत गए थे। तो फिर उसके बाद हम लोग
तो मुख्तार अंसारी से आपकी दोस्ती तब से ही है? अभी कई लोग कहते हैं लखनऊ दिल्ली में कि अभी Om Prakash Rajbhar को जो पीछे से दम दे रहे हैं वो मुख्तार अंसारी ही हैं।
<coughs> नहीं, देखिए, नहीं, देखिए, उठने का कारण है जिस तरह का बीजेपी का हिटलर शाही रवैया, उस रवैया में किसी की हिम्मत नहीं कि कोई मुख्तार अंसारी से मिल सके, लेकिन अगर कोई मिलने गया तो Om Prakash Rajbhar गया।
ये कहाँ से उठती है खबर? हम्म। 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 हम्म।
ये साहस और हिम्मत का खेल है।
हम्म।
तो ये हमने अपने माँ बाप से सीखा है
अच्छा
कि न्याय के लिए गर्दन कट जाए कट जाने देना, लेकिन गर्दन मत झुकाना।
अध्यक्ष जी, अभी आप ये बात बता रहे हैं भाजपा की, आपने कहा हिटलर शाही, तो इस भाजपा की तरफ से 2017 के विधानसभा चुनाव के पहले कौन आया था दूत बन के? जैसे कांग्रेस की तरफ से सलमान खुर्शीद आए थे।
देखिए, उस समय हमारे यहाँ बनारस से शुरू हुआ खेल।
हम्म।
एक तिवारी जी हैं, उन्होंने पहल की, तो हमने कहा, हमने उनसे कहा कि देखो अभी हम सपा और बसपा से समझौते की बात कर रहे हैं।
2016 की बात है यह, 17 के चुनाव की तैयारी चल रही थी।
हाँ, सोलह, हाँ, सोलह, हाँ, सोलह की बात है।
ठीक।
तो कहा ठीक है, देख लीजिए।
हम्म।
उसी बीच जब इधर इन लोगों को तीन तीन सौ सीट का नशा लगा, तीन सौ सपा जीत रही थी, तीन सौ वो जीत रहे थे, तो हम कहे अभी सब नहीं सुनेंगे।
हम्म।
बहुत प्रयास करके थक गए, तो फिर आ,
तो भेंट हुई थी उस दौरान आपकी अखिलेश जी या मायावती जी से 2016 में?
न मिले, हम, हम खुद मिले, तो बस वही विलय कर लो।
हाँ। हम्म। अखिलेश जी मायावती जी दोनों यही।
हाँ, विलय कर, विलय का खाली एक ख्वाब था। फिर मैं विलय के लिए तो कतई नहीं, हम इसी नाते चौदह साल झेले ना कि हम विलय नहीं करेंगे, पार्टी खर्च चलाएंगे, भले चलते रहिए, क्या दिक्कत है। जब जीवन संघर्ष है, जनता को जागृत करना। तो जब बात नहीं बनी तो फिर उसी बीच एक कार्यक्रम हमारा था बलिया में, तो एक मंदिर पे कार्यक्रम था, तो उसी बीच
हम्म।
दयाशंकर और तमाम लोग आए तो उन लोगों ने कहा कि हमारी हाँ हमारी पार्टी समझौता कर लीजिए।
दयाशंकर सिंह। हम्म।
हम कहे यार आपकी पार्टी समझौता करने लायक नहीं है, आपके विचार अलग हैं, हमारे विचार अलग हैं, चलो मजबूरी है, सोचा जाएगा, आगे देखा जाएगा।
हम्म।
<coughs> फिर मैं लौट के घर आया तो घर हमारे यहाँ फिर तिवारी जी का फ़ोन आया कि मिलना चाहते हैं, हम कहे आ जाइए। तो आए तो उन्होंने ओम माथुर से बात कराई,
ओम माथुर उन दिनों उत्तर प्रदेश में भाजपा के प्रभारी थे।
प्रभारी थे उत्तर प्रदेश, प्रभारी थे।
जी।
तो माथुर से बात कराई तो वो माथुर ने कहा कि दिल्ली आओ तो बैठ के बात हो।
हम्म।
तो जब मैं दिल्ली गया तो वो माथुर के यहाँ, तो वहाँ <coughs> दयाशंकर सिंह पहले से बैठे थे।
हम्म।
तो देखे तो बहुत चक्का हो गए, कहा हम बात करें, हमके बात उस बतिये करने तो आए हैं, चलिए समन्वय बात है।
वो अपने टिकट की बात करने गए थे।
हाँ, तो फिर गए तो क्या हमको अकेले बुलवाए।
हाँ।
उन्होंने पूछा क्या चाहते हो, कैसे कैसे कहा है, तो बताए उनको। तो क्या सूची कुछ ले आए हो सीट की, हम कहे हाँ। तो देखे तो कहा बड़ी सूची तो आपकी चालीस की है, लेकिन इतनी सीट नहीं देंगे, आपको पच्चीस सीट हम दे सकते हैं।
हाँ। हाँ।
तो पच्चीस उन्होंने टिक लगाया कि ये ये सीटें आपको हम दे सकते हैं, और लेकिन फाइनल हम नहीं करेंगे, फाइनल राष्ट्रीय अध्यक्ष करेंगे।
हम्म। हम्म।
तो हमने कहा चलो राष्ट्रीय अध्यक्ष से मिला जाए। तो कहा, तो उन्होंने फ़ोन किया तो कहा ठीक है आ जाओ एक घंटे बाद।
अमित शाह ने बुला लिया।
हाँ हाँ, तो फिर मैं वहाँ गया तो उन्होंने देखा पूरी सूची, तो कहा कि <coughs> पूछा कि क्या स्थिति है। हम कहे कि बस्ती मंडल, देवीपाटन मंडल, फैजाबाद मंडल, गोरखपुर मंडल, आजमगढ़ मंडल, बनारस मंडल, मिर्जापुर मंडल, इतनी दूर में हम आपको दस हज़ार से लेके पचास हज़ार तक वोट पोल करा देंगे।
राजभर समाज का।
हाँ, अपनी बिरादरी का, और जो समाज का हमारे साथ है वो तो अलग की बात है। तो वो कहें कि खबर तो आ रही है कि आपका संगठन है कुछ, लेकिन ये सीट तो आप, इन्होंने जो माथुर जी ने पच्चीस बना दिया है, तो उन्होंने देखा, देखने के बाद तो तीन सीट उसमें से काट दिया,
हम्म। हम्म। इक्कीस बचा, बाईस बचा, हाँ सॉरी।
बाईस। तो कहा बाईस सीट पर आपको
अच्छा, एक राजभर जी बीच में टोक रहा हूँ, ये जैसे आपने वहाँ दावा किया फैज़ाबाद, बस्ती, देवीपाटन, गोरखपुर, आजमगढ़, बनारस और मिर्ज़ापुर मंडल का, लेकिन जब मैं 2014 के लोकसभा चुनाव का आंकड़ा देखता हूँ तो आपकी पार्टी को मिला था कुल एक लाख अट्ठारह हज़ार नौ सौ सैंतालीस वोट, और उसमें भी छाछठ हज़ार वोट तो सलेमपुर से आप ही का था।
चौदह का वोट है वो।
हाँ
देखिए होता क्या है, जैसे हम लोग समाज को तो संगठित करके कर लेते हैं, जब वोट का समय आता है तो चाहे कोई वर्ग हो, जब वो मजबूत को वोट देना चाहते हैं, कमजोर को नहीं देना चाहते।
जी। हम्म।
हमने ये हाँ जीतता हो, इस बात को हमने अमित शाह जी को कहा, देखिए कि जो चौदह में हम वोट पाए हैं उस वोट को मत देखिएगा, आप एक परीक्षा हमारी ले लीजिएगा,
जो जीत रहा हो, जीतता दिख रहा हो। हम्म। हम्म।
आप मेरे साथ एक कार्यक्रम कर दीजिए।
हम्म।
तो अमित शाह जी ने एक बात मुझसे उस बड़ी मार्के की कहा कि <coughs> देखो यार राजभर, बसपा का क्रेज यूपी में बढ़ रहा है, सोलह की बात है, और हमको सरकार बनानी है,
हम्म। हम्म।
तो हमके बसपा का क्रेज चढ़ रहा है, कोई बात नहीं, आप हमको एक टाइम दे दीजिए, हमारी सीट फाइनल कर दीजिए और आप चलिए, उसी दिन बसपा का क्रेज हम डाउन कर देंगे और आपका क्रेज चढ़ने लगेगा, आप भी मेहनत करिएगा, हम भी करेंगे, सरकार बन जाएगी।
हम्म।
तो कहा और हाँ, पहली मीटिंग में ही सब बात हुई थी।
ये पहली मीटिंग में सब बात हो रही थी। हम्म।
कहा और जो लोग हों साथ में और छोटे दल जो हों, ऐसे लोगों से बात करिए, उनको साथ लाइए, बाबू सिंह कुशवाहा से बात कर लीजिए, इनसे बात कर लीजिए, मतलब कई लोगों से हम उन्होंने हमको सलाह दिया कि प्रदेश में जहाँ जहाँ आपके संपर्क में लोग उनसे बात करो और, और ला करके <coughs> जो है मिल के चुनाव लड़ा जाए, सरकार बनानी है, हमारा लक्ष्य सरकार है।
हम्म।
हमने कहा सरकार बन जाएगी।
हम्म।
तो उन्होंने तारीख 9 जुलाई का दिया, 9 जुलाई 2016। हम आए, तैयारी में लग गए। जब रैली में वो आए मऊ में, रेलवे मैदान मऊ, जब रैली में आए और रैली देखे और जब उन्होंने हमारे विचार पहली बार मंच पे सुना और वोटरों से लगाव देखा, तो वहाँ से जब वो निकले तो फिर एयरपोर्ट जब गए तो वहाँ जा कर के उन्होंने फ़ोन किया हमको कि राजभर जी इतना लगाव आपका वोटर का है और फिर वोट आपको, हमके यही तो बात है, खाली आपका नाम सुनने के बाद कि बड़ी पार्टी समझौता हो गया, तब इनके सीने दुगने चौड़े हो गए, अब ये सीना ठोक के वोट आपको देंगे।
कहाँ पे की थी रैली वाली? बाबू। हम्म। हम्म।
तो कहने लग तो ऐसा रहा है। तो उसी से फिर क्रेज बसपा और सपा का डाउन होने लगा।
हम्म।
फिर आठ रैली हमने किया आठों मंडल में, तो रिजल्ट सामने आ गया, बसपा खत्म हो गई।
हम्म।
फिर जब इनके
नहीं, पर ये सीट आपकी 22 से घट के फिर 8 क्यों रह गई?
हाँ, अब वही खेल शुरू होता है फिर। <laughs> जब अब जब चुनाव आ गया सर पे सत्रह का, तो हम हल अमित शाह जी से मिले, तो कहा ऐसा है कि अब हमारी पार्टी से लड़ जाइए।
जी बताइए खेल। हम्म। जी। हम्म।
तो हमको बड़ा झटका लगा कि यार तो धोखेबाजी हो है।
ये जनवरी की बात हो गई।
हाँ हाँ, हमने कहा ये तो धोखेबाज आदमी निकल गया यार, अपने मन में, अपने मन में कहे कि अब विलय की बात कर रहा है।
हाँ?
तो हमने कहा कि यही समझौते की बात होती है, आपने बात क्या किया है, बाईस सीट देने की बात किया और विलय की बात आप कर रहे हैं। कहा तब की बात थी, अब की, तब तक हम सारे वोटर को उनके यहाँ पहुंचा चुके थे, मतलब मन बना चुके थे कि अब हमको बीजेपी में रहना है।
हम्म। हम्म।
तो अब ये जान गए कि अब ये जाएंगे नहीं, बहुत दौड़ाए हमको, खैर दौड़ते धूपते बड़ी मशक्क़त के बाद तो आठ सीट हमको दिए और दे करके आठों सीट पर हराने के लिए नेता लगा दिए।
हम्म। कौन नेता लगा दिया?
बांसडीह में इन्होंने अपना प्रत्याशी खड़ा कर दिया।
हम्म।
हम पाए अड़तालीस हज़ार, उनका प्रत्याशी पाया सैंतालीस हज़ार समथिंग, मतलब निर्दलीय लड़वा दिया।
निर्दलीय लड़वा दिया।
अब टिकट मांगने वाला भाजपा का नेता चुनाव लड़ रहा है और कोई मना नहीं कर रहा है तो क्या दर्शाता है?
हम्म।
वही हाल शाहगंज में कर दिए, वही हाल दीदारगंज हमारी सीट पर।
तो आप बोले नहीं उनको कि भाई ये सब आप क्या बोले वो?
अरे अमित शाह से कहे, फिर जब अमित शाह की रैली वहां लगवाए, कार्यक्रम लगवाए, मंच पे हमने कहा कि इतना बड़ा हमारे साथ धोखा है आप, आपकी पार्टी का, मंच पे इसे कहा आपकी पार्टी इतना बड़ा धोखा कर रही है कि यहाँ प्रत्याशी खड़ा कर दिया और आपके सारे लोग उसका प्रचार कर रहे हैं और आपकी पार्टी कोई स्टेप नहीं उठा रही है।
हाँ। हाँ।
तब उन्होंने तुरंत बंसल को फोन किया और केशव मौर्य को फोन किया कि तत्काल उसको पार्टी से निकालो।
हम्म।
तब जा करके पार्टी दो दिन रह गया था तब पार्टी से निकाले। तो खैर हम सबको झेले इनके साथ, फिर सरकार बन गई।
हम्म। हम्म।
बनने के बाद अब इन्होंने हमको चार जीते, चार जीते, चार हार गए, बेटा भी हार गया।
आठ सीटें आप लड़े, चार पे जीते, बेटा हार गया।
हम जो भी सीटें हारे बीजेपी की वजह से हार गए और हम नहीं हारते। तो खैर सरकार बनी, मिनिस्टर बना दिए हमको और थमा दिए झुंझुना
हम्म। हम्म। क्या झुंझुना दिए?
कि अब तक, अब तक का इतिहास जो है वो इतिहास ये है कि जिस नेता को गर्त में डालना हो उसको दिव्यांग और पिछड़ा विभाग दिया जाता है।
हम्म।
ये इतिहास है राजनीति का, जो प्रदेश का।
हम्म।
तो खैर हमने उसको सहज स्वीकार किया और काम पे लग गए।
हम्म।
हम मजबूती से उस विभाग को जितना अठारह महीने में जितना ऊंचाई पे ले जाना हुआ हम ले गए। फिर वहीं से खटास शुरू होता, पहली कैबिनेट से ही खटास शुरू हो गई हमारी।
क्या हुआ पहली कैबिनेट में?
पहली कैबिनेट में वो विभागों का प्रेजेंटेशन था कि बजट किस विभाग को क्या क्या काम है, कैसे कैसे कितना बजट किसको चाहिए।
हम्म।
तो हमारे पास पिछड़ा दिव्यांग था, तो <coughs> सामान्य वर्ग के लिए बजट मिला, अनुसूचित जाति जनजाति के लिए बजट मिला।
हम्म।
फिर पिछड़ी जाति के लिए जब बजट अलाट होता है तो उस समय 25 लाख बच्चे थे, सामान्य वर्ग के 7 लाख थे।
हम्म।
तो सामान्य वर्ग को जितना बजट उन्होंने दिया उतना बजट पिछड़ी को दिया।
जबकि बच्चों में तीन गुने से ज्यादा का फर्क
हाँ, तीन गुने का अंतर था। तो हमने इसी बात को लेकर मुख्यमंत्री से वहीं विवाद शुरू हो गया।
कैबिनेट में ही।
सारे अधिकारी घबरा उठे कि ले ई कौन मंत्री आ गया भाई, बहुत नहीं भिड़ गया। तो खैर बड़ा लड़ते झगड़ते तो 500 करोड़ रुपया बढ़ाए, मानक के हिसाब से नहीं हुआ।
हम्म।
तो खैर हमने कहा कि चलो 500 बढ़ा है, फिर आगे हम इसको व्यवस्था करेंगे, लड़ाई लड़ेंगे। तो बराबर हमारा उनका बजट विभाग को न देना, अधिकारी को कह देना जिले पर कि इनकी बात को मत सुनना, मुख्यमंत्री का सीधे मतलब डी डीएम को एसपी को निर्देश हो गया कि इनकी बात न सुनना।
हम्म। ये मंचाराम वाला क्या मामला था? एसडीएम थे।
गाजीपुर में। फिर आप अड़ गए।
डीएम डीएम डीएम
नहीं, पहले झगड़ा एसडीएम से शुरू हुआ था ना?
डीएम से डीएम से शुरू, एसडीएम से शुरू हुआ तो एसडीएम का कि डीएम साहब मना किए हैं।
हाँ।
असल में हम अपने मंत्री के लेटर पैड पर लिख करके भेजे कि ये सरकारी चक्रोट है, इसको नाप के निकलवा दीजिए, क्योंकि आवागमन में दिक्कत है, तो उसको हम शासन से इसको बनवा देंगे।
हम्म। हम्म। ठीक बात।
तो यहाँ से जब चिट्ठी लिख के गई, एक दो तीन उन्नीस पत्र गया, एक उन्नीस चक्रोटों का, एक एक चक्रोट का कम से कम तीन तीन चार चार बार लेटर गया।
हम्म। हम्म।
तो एक दिन मैं गाजीपुर गया तो डीएम को बुलाया, नहीं हम गाजीपुर गए तो डीएम साहब ने कहा कि हम आपके यहाँ चाय पियेंगे। कहा नहीं सर मैं आ रहा हूँ आपके यहाँ, वहीं सर्किट हाउस आ जाता हूँ। उनके नहीं आपके यहाँ चाय पीऊँगा आपके घर पे। फिर गए उनके घर पे।
कौन था डीएम?
इस समय वही है ना थे अभी जो संजय खत्री
संजय खत्री।
गए, चाय पिए, बात शुरू हुई। हमने कहा चक्रोट क्यों नहीं नप रहा है?
हम्म।
एक बार कहे, दो बार कहे, नहीं बोले। हमके बोलिए, क्या मुख्यमंत्री का निर्देश है कि आपका काम ना किया जाए? हम कहे तो आप डीएम हो कि भाजपा के नेता हो?
हम्म।
कहा नहीं मैं डीएम हूँ। तो हम कहे तो काम करोगे कि नहीं करोगे ये बताओ हमको। कैसा मुझे नौकरी करनी है मैं नहीं करूँगा। हम कहे ठीक है चलो, तब कल से तुम्हारे खिलाफ धरना देंगे। तो बोला कि मीडिया के सामने हमने बयान दिया वहीं कि डीएम के खिलाफ चक्रोट न पवाने को लेके मंत्री धरने पर बैठेगा। अब खबर चट से यहाँ आ गई। फिर यहाँ से हमको बुलवाया गया, हमके ये पत्र है, तो हमने अपने निजी सचिव से बुला करके हमने कहा सारे पत्र ले आओ, चलो हमारे साथ। तो <clears throat> प्रमुख सचिव को लेके हम गए, हमके देख लीजिए यह आपका डीएम मेरे सामने कहा है, और उस डीएम को पता नहीं था, हमने अपनी मोबाइल रिकॉर्डिंग में रखा था।
हम्म। अच्छा जी,
हाँ, तो कहा ऐसा नहीं हो सकता। हमने कहा हाँ, हमने कहा ये मोबाइल है देख लीजिए, रिकॉर्डिंग है, हम आपको सुना रहे हैं, चालू किए सुन लिए।
ये योगी आदित्यनाथ जी ने कहा। हम्म।
तो उन्होंने गुस्से में एसपी गोयल का फ़ोन मिला उसको, तो संजोग से फ़ोन नहीं मिला। <laughs> अब जो भी बात रही हो,
हम्म।
तो दो बार बल्कि एसपी गोयल को बिगड़े, क्यों नहीं मिल रहा है फ़ोन, कोई दूसरा नंबर पता करो। फिर उसके बाद अमित शाह का फ़ोन आ गया उनके।
तो आपने मुख्यमंत्री से पूछा नहीं कि, कि आपको समस्या क्या है, हमसे क्यों आपने डीएमएसपी को निर्देश दिए हैं?
<coughs> अब जो भी बात रही हो, तो
उन्होंने क्या कहा?
जब उनसे उन कहा तो कहा ऐसी बात नहीं है, अभी हम बात करते हैं।
हम्म।
तो फ़ोन में नहीं लगा या सब का किए, अब अंदर की बात हम नहीं जानते। फिर हाँ, फिर अमित शाह का फ़ोन है तो उनसे बतियाने लगे।
फिर अमित शाह का फोन आ गया।
फिर उसके बाद वो कहे कि अब हम बाहर जा रहे हैं, तो वो चले गए दिल्ली।
हम्म।
तो जब हमको पता लगा दिल्ली जा रहे हैं तो हम भी चट से फ्लाइट का टिकट कराए, हम तो दिल्ली चले गए। फ़ोन किया अमित शाह जी को कि हम आ रहे हैं, कहीं आ जाओ।
हम्म। हम्म।
गए तो पहले संजोग से हम ही चले गए उनके यहाँ, तो पूरी घटना हम बताए।
हम्म।
ये स्थिति है हमारे साथ, वहाँ ये हो रहा है। और तब तक इनको भी वहाँ बुला लिए हमारे सामने ही।
हम्म।
अभी देखता तो वहाँ कि यहाँ कैसे, तो अमित शाह ने वहाँ उनको डांटा, कहा देखो, हाँ, कहा देखो तो मुख्यमंत्री होती मिनिस्टर है और एक पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष है, और इसके वजह से हम सरकार में बनाए हैं।
योगी आदित्यनाथ को। हम्म।
आज जो तुम मुख्यमंत्री बने हो इनका भी बड़ा योगदान है, ये मत सोचो।
हम्म। हम्म।
बहुत डांटा उटा समझाया। अब उनको चीड़ वहीं से बढ़ी कि हमको अपने सामने डटवा क्यों दिए।
हम्म।
फिर उसके बाद ये आए तो जब कोई बात जाते थे, नहीं नहीं हम आपकी बात नहीं, आप अमित शाह से बात करो। हम कहे ठीक, हम आपसे बात नहीं करेंगे। ये बड़ा हो, हम हफ्ते में दो बार तीन बार अमित शाह से कहते थे। फिर गर्मा के दो बार यहाँ पंचायत करने अमित शाह जी खुद आए, योगी जी से हमारा अमित शाह जी आए पंचायत कराने।
हम्म।
पहली बार पंच सामाजिक न्याय समिति रिपोर्ट को लेके पहली बार आए तो <coughs> एक महीने का टाइम लिए कि एक महीने में हम लागू कर देंगे।
हम्म। ठीक है।
और हमारे योगी महाराज जी सदन में, विधानसभा में वो आए, उसके दूसरे दिन सदन में कहा कि हम सामाजिक न्याय समिति की रिपोर्ट जल्द लागू करेंगे।
हम्म।
तो हमको भी लगा कि भाई लागू करेंगे। एक महीना बीत गया।
हम्म।
फिर उसके बाद <coughs> ये जो है आनाकानी करने लगे तो हम थोड़ा गर्म मिजाज में बात किए।
हम्म।
तो फिर उन्होंने कहा कि आप अमित शाह से बात करो।
हम्म।
तो हमने कहा ठीक है, हम आज से अब इस पर आपसे नहीं चर्चा करेंगे। फिर मैं चला गया दिल्ली और गए वहाँ मिले। हमने कहा कि वही बात फिर आ गई।
हम्म।
तो फिर उन्होंने फ़ोन मिला करके इनको समझाया। तो कहा चलो हम आ रहे हैं फला तारीख को, वहाँ बात होगी। तो हम भी चले आए। तो फिर उस आए वो, तो फिर उस तब तक महेंद्र पांडे जी प्रदेश अध्यक्ष बन गए थे, हाँ चंदौली वाले।
चंदौली वाले।
तो महेंद्र पांडे और योगी जी, हम, अमित शाह, चारों लोगों के बीच बात होने लगी। हम अड़ गए, हम के नहीं, <coughs> या तो हाँ या नहीं, आज ये तय हो।
क्या सामाजिक न्याय समिति की रिकमेंड रिपोर्ट पे?
हाँ, रिपोर्ट रिपोर्ट लागू करोगे कि नहीं करोगे, आज यस और नो में हो जाए फैसला।
हम्म। हम्म। ये सामाजिक न्याय समिति की रिपोर्ट है जो जो ओबीसी आरक्षण है उसको तीन कैटेगरीज में बांटने की बात कर रही थी, पिछड़ा, अति पिछड़ा और सर्वाधिक पिछड़ा।
हाँ, तीन कैटेगरी, तीन कैटेगरी की बात, सर्वाधिक पिछड़ा।
जी।
तो उसी समय फिर अपना क्या दिमाग आया लोगों को, तो ये कह दिए कि ये रिपोर्ट पुरानी है, हम नई रिपोर्ट तैयार करा लेते हैं।
हम्म।
तो कहें ठीक है। तो उसी पर मामला फिर रुका।
हम्म।
तो वहाँ अमित शाह जी, फिर हम मीटिंग से चले आए और बातचीत हुई, फिर वो चले गए। दूसरे दिन फिर योगी जी ने हमको बुलाया कि कमेटी गठित करनी है, नाम बताए।
हम्म।
हम कि हम नाम नहीं बताएंगे, आप कमेटी गठित कर दो,
हम्म।
हमको नहीं जरूरत है, जिसको कर दो कर दो, हम मार
कोऑपरेट नहीं कर रहे थे आप सीएम को?
नहीं, वो वो हमको बझाना चाहते थे ना, हम क्यों बचें।
अच्छा, हाँ।
<laughs> हमने कहा कि आप करो।
आप बना दो, जांच रिपोर्ट तो आएगी।
हम्म।
बना दिए राघवेंद्र सिंह पूर्व रिटायर्ड जज के नेतृत्व में कमेटी बन गई, चार सदस्यीय कमेटी बन गई।
हम्म।
तो चूंकि अब हम उसका सारा खर्चा हमको देना था, गाड़ी हमको देना था, स्टोनो हमको देना था, कंप्यूटर हमको देना था, अपने विभाग को देना था, तो सारी व्यवस्था हम कराने लगे।
हम्म। आपके विभाग को।
तो धीरे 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 तीन महीना बीत गया, कोई काम नहीं। एक दिन मैंने तलब किया, मंत्री के हैसियत से चिट्ठी भिजवाया, आए तो बैठाए, पानी उनी पिलाए, चाय पिलाए। तुमने कहा कि मान्यवर रिपोर्ट की क्या गतिविधि है? कहा तो अभी कोई बात नहीं है। हमके क्यों बता दिया गया कि मत करिएगा। कहा आप किससे बात कर रहे हैं? हम कहे आप किससे बात कर रहे हैं? आज के तारीख में जज साहब आप जज नहीं हो, हमारे द्वारा नियुक्त किए हुए कमीशन के मुखिया हो, तनख्वाह मैं देता हूं, मेरी दस्तखत से जाता है, आप जिस गाड़ी पे चलते हो मेरी दस्तखत से मैं गाड़ी दिया हूं, जो आवास आपको अलाट किया हूं मैं किया हूं, भूल जाइएगा।
हम्म। कमीशन के मुखिया हो। हम्म।
कहा हाँ, कहा कि आप अभी हमको नहीं जानते, हमके अभी आप हमको नहीं जानते हो।
ऐसे ही बोल दिए। अच्छा, जानने जानने पे बात पहुंच गई।
हाँ, तो कहा अभी मैं मुख्यमंत्री हूं, मुख्यमंत्री नहीं प्रधानमंत्री से जाके कहो।
हम्म।
तो फिर वहां से उठे उठे चले गए मुख्यमंत्री के यहाँ।
हम्म।
तो मुख्यमंत्री हमको बुला लिए, तो हम उसको भी रिकॉर्डिंग में रख लिए थे, मोबाइल अपना रिकॉर्डिंग में रख के बतिया रहे थे हमसे। फिर वहां गए, बुलाए कि बत क्यों, क्या दिक्कत, मत करे,
ये सब आप कैमरे पे बता रहे हैं, अब आगे से कोई आपके पास मीटिंग में आएगा तो कहेगा कि पहले इनका मोबाइल ऑन, वो भी अपना करके आएगा।
अरे हम मंत्री थे, हमारा मोबाइल कौन रखेगा?
हाँ
<laughs> उसमें मैं मंत्री था, तो कोई आएगा तो हमसे कहेगा अपना मोबाइल रख दो।
हाँ, नहीं नहीं, मैं कह रहा हूँ भविष्य में सब सतर्क रहेगा कि राजभर जी सब मीटिंग का बाद रिकॉर्ड कर लेते हैं।
<laughs> हाँ, तो फिर मैं बुलाए आधे घंटे बाद मुख्यमंत्री जी, मैं गया तो कहें आप जलील करते हैं अधिकारी को।
हम्म।
हम कहे कि मुख्यमंत्री जी कोई बात सुनने के पहले किसी की बात सुन लिया आप बोल दिए, अब सुनिए भाई इधर सामने, आप भी आओ बैठो कुर्सी पे इधर सामने हमारे, निकाले मोबाइल हमने, हाँ हमके बैठो इधर, आप सुनिए।
हम्म। हम्म। अच्छा, वो रिटायर्ड जस्टिस वहां बैठे थे।
सुना दिए तब मुख्यमंत्री उन्हीं के ऊपर टूट पड़े। हम कहे क्यों आप क्यों डांट रहे हैं इनको, अब आप बताओ मुख्यमंत्री क्यों इनको डांट रहे हो, क्या बुरा हमने कहा है, तीन महीने से क्या किए हैं हम इनको, आप, आप पैसा दिया जा रहा है काम करने के लिए कि घर बैठने के लिए।
हम्म। हम्म।
तो मुख्यमंत्री ने डांटा उटा, तो खैर तो उन्होंने कहा कि ठीक है सर हमको छः महीने का टाइम दिया जाए। हमने कहा कि नहीं। मुख्यमंत्री जी कहें कि तब हम कहें कि एक महीना, एक महीने के अंदर अगर ये नहीं बनाएंगे तो फिर ये कमेटी भंग कर देंगे हम, आपको भंग करना पड़ेगा, सुन लीजिए।
हम्म।
तो खैर और बातचीत हुई तो हम चले आए। तो फिर क्या क्या समझाए, तो फिर दूसरे दिन वो आए हमारे यहाँ जज साहब,
हम्म।
कहें यार आ, मैं नहीं समझ पाया था मंत्री जी कि आप इतने अड़ियल आदमी हो, अड़ियल हो।
हम्म।
मुझे क्यों, हम कोई बात तो नहीं, हम क्या किए। खैर तो उन्होंने कहा कि हम आपको आ, हमको तीन महीने का दे दीजिए, हम कहा एक महीना।
हम्म।
फिर फाइल बनी, एक महीने का टाइम दे दिया, काम कुछ हुआ, कुछ बाकी रह गया। तो फिर मैंने जब पूरी फाइल देखा तो हमने कहा इनको और टाइम दिया। फिर एक महीने का टाइम दिया, तीन महीने में कंप्लीट रिपोर्ट आ गई, मतलब छः महीने में।
हम्म।
तीस अक्टूबर 2018 को रिपोर्ट आ गई।
हम्म।
अब उसके बाद फिर मैं अमित शाह जी के यहाँ डटा <coughs> कि रिपोर्ट तैयार हो गई, अब क्या होगा, क्या हम लागू करवाते हैं।
पहुंच गए
तो आना जाना लगा रहा, मुख्यमंत्री से जब कहते थे कि हम वहाँ कहिए। फिर एक दिन हमारी अमित शाह जी की हार्ट अटैक हो गई।
हॉट टॉक हो गई दिल्ली में, लखनऊ में?
हाँ हाँ, हमने दिल्ली में हमने लोकसभा के चुनाव के छः महीना पहले उन्होंने मुझसे कहा था कि सामाजिक न्याय समिति की रिपोर्ट लागू कर देंगे।
हाँ, वहां क्या हुआ?
हम कहे अब तो टाइम आ गया, रिपोर्ट भी तैयार है, आप बताइए।
हम्म। हम्म।
कहूँ प्रकाश जी राजनीति अभी सीखो, हम कहे हम सीख लिए हैं, हमको मत सिखाओ। आज होगा कि नहीं ये बता दो फाइनल, आज मैं जान गया। अब क्या मैं लागू करा दूंगा तो वही नाराज होगा, कुर्मी नाराज होगा, फऊ नाराज होगा, हम कहीं बयालीस परसेंट नाराज होगा तब क्या होगा आपका, ये तो उठो नहीं देगा आपको, अति पिछड़ा जो है।
हम्म। अति पिछड़ा जो है।
तो क्या नहीं हम नहीं करेंगे? हम क्यों नहीं करेंगे, क्या दिक्कत है? आप धोखा देंगे हमको, पूरे समाज को धोखा देंगे क्या? जो समझो। हम कहे ठीक है, जब यही बात है तो हम अपने बैग में तीन पन्ना इस्तीफा लिखवा करके रखे थे, टाइप करा के, तीन पेज, एक उनको थमा दिया। कहीं कहा है, हमके पढ़ लीजिए। कहते तो राज्यपाल को देना, हमके जाएंगे राज्यपाल को दे देंगे, आपको ले लीजिए। थमा दिया और फिर वहाँ से निकले। हमको हमारी पटना मीटिंग थी, फ्लाइट पकड़े चले गए पटना। फिर वहाँ मीटिंग करके फिर शाम को आए लखनऊ। आए तो मुख्यमंत्री से टाइम लिए, उनको जाके दे दिए, हमके ये पकड़ लो आप। कहा क्यों? हमके बस रख लो, अब जा रहे हैं हम। और
तो मुख्यमंत्री को आपने बताया नहीं कि क्या अमित शाह से बात पूछा उन्होंने?
नहीं, हम बस हम दे दिया उनको, हम कहीं रख लीजिए। फिर वहाँ से निकले, राज्यपाल के यहाँ गए, <coughs> किसी को बताए नहीं, चुपचाप मार राज्यपाल के यहाँ गए, दे दिए।
हम्म।
और उसके बाद फिर हम अपना काम पे लग गए। तो हमने मान अब लोकसभा का चुनाव अकेले लड़ना है, हम हम ये मान के शुरू कर दिए।
हम्म।
फिर लोग मनवाने लगे। फिर हमने कहा कि लोकसभा का चुनाव बड़ा चुनाव अकेले कैसे लड़ा जाएगा।
हम्म।
एक सीट पर लड़ गए, एक सीट कहा नहीं हमारी पार्टी से, हमके बाढ़ में जाए आप सीट, हम अपने सिंबल से अपनी पार्टी से लड़ेंगे, हारना हमको कबूल है, लेकिन आपके खेमे में पाले में जाना हमारा कबूल नहीं है, हम ऐसा नहीं कर सकते।
हम्म। हम्म।
खैर हम अकेले चुनाव लड़े, चुनाव लड़ करके ठीक हम चुनाव हार गए, बेशक हार गए।
हम्म।
हमारी फोटो लगा लगा करके मुख्यमंत्री के मंच पर, रक्षा मंत्री के मंच पर, गृह मंत्री के मंच पर, मतलब जो इसमें वर्तमान में लोग हैं, प्रधानमंत्री के रोड शो पर बड़ी फोटो लगा के Om Prakash Rajbhar की लोग वोट मांगे।
हम्म। जी जी।
हमारे पास तो कुछ था नहीं कि हम क्या करें।
हम्म।
खैर चुनाव बीत गया तो लोग सोचे कि ओम प्रकाश खत्म हो गए, कि अब हम लोग खत्म कर दिए।
हम्म। हम्म।
हम अपना धीरे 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 शुरू किए।
हम्म।
अब उसके बाद कर्म बढ़ता गया, चलता गया। अब हम अपना वोटर ठीक कर लिए। जब वोटर ठीक कर लिए तो धीरे धीरे हम हाथ पांव मारने लगे, कहीं अब समझौते की बात हो जाए।
हम्म।
तो होते हवाते अंततो गत्वा अखिलेश जी के यहाँ।
आप ये कहानी बता रहे हैं, लेकिन आपके जो पुराने मित्र हैं भाजपा वाले, वो अलग कहानी बताते हैं। वो कहते हैं कि मंच पर तो राजभर जी सामाजिक न्याय की बात करते हैं, लेकिन असल में वो चाहते थे कि उनके हिसाब से ट्रांसफ़र पोस्टिंग हो, उनके हिसाब से नियुक्तियां हों, वो पैसा कमाएं, उनके संसाधन बढ़ें, उनका रसूख बढ़े, उनको जो सीटें दी जाती थी उसमें भी वो रिश्तेदारों को छोड़ के बाकी टिकट बेच देते थे और इसलिए वो इतना छटपटा रहे थे। ये सब बातें कही जाती हैं।
दुनिया में झूठ बोला वाला अगर कोई पार्टी है, नेता मिलेंगे तो भारतीय जनता पार्टी में।
हम्म।
हमने चमार को टिकट दिया, हमने सोनकर को टिकट दिया, हमने ठाकुर को टिकट दिया।
हम्म। हम्म।
हमारे रिश्तेदार हैं वो सब। आप बताइए, हमारे रिश्तेदार नहीं हैं?
हम्म। जी।
ये क्या बोलेंगे? इनसे पूछिए कि तुम्हार बहन लड़त रहनी बांसडीह में, विरोध में हम चारों तरफ वोट दिया होते ही, अपने बहन के लड़ा करके चुनाव हरवावत रहा, कहाँ रहा तू लोग?
हम्म। हम्म।
आज के तारीख में एक भी डीएम, एसडीएम नहीं है राजभर, एक भी डीएम नहीं, एक कमिश्नर नहीं, सीओ नहीं।
हम्म। हम्म।
किसका ट्रांसफर राजभर करवाना चाहता था?
हम्म।
ये क्या बतियाई है नाने भजपैया, हमरे समझ में आवे, जबान पकड़ लूंगा उनका।
हम्म। दयाशंकर सिंह आए थे तो जवान पकड़ा था।
टिकट मांगे आयल ना बेचारो, पत्नी है वो दोनों जने का होर्डिंग लगल बा सरोजनी नगर।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो हमसे कहना कि वो तो मंत्री बा, भाजपा वाले हमारे टिकट दिए नहीं, तो हमारे चुनाव हमें लड़े के हो। तो हमके तब हम क्या करी, कहें अपनी पार्टी से लड़ाइए या तो सपा से हमको टिकट दिलवाइए।
पर वो तो आपके एक और मित्र आज हमें सुबह मिले इसी जमघट में, केशव देव मौर्य, बोले कि राजभर जी तो ऐसे झुट्टो कुछ भी बोल देते हैं, बोले बताइए वो इतना बड़ा नेता है दयाशंकर वो, और ये आपके सहयोगी दल के बयान हैं रिकॉर्ड कैमरे पे, बोले बताइए वो टिकट मांगने जाएंगे, वो कोई संदेशा लेने गए होंगे, उन्होंने झुट्टे उड़ा दिया।
अच्छा, दो महीना पहले मैंने कहा था कि डेढ़ दर्जन मंत्री भारतीय जनता पार्टी छोड़ करके सपा में शामिल होंगे।
हम्म। हम्म।
आज दूसरा विकेट गिर गया ना।
हम्म।
हम कैसे जानते थे?
हम्म।
हम कैसे जानते थे, इनको पता नहीं है।
हम्म। हम्म।
हवा की राजनीति और धरातल की राजनीति बहुत अंतर होता है ना।
हम्म।
हम धरातल पे चलते हैं और धरातल से जो खबर आती है वही पक्की खबर होती है।
हम्म। हम्म। अच्छा, एक खबर और आ रही है राजभर जी कि अरे अभी देखो होता है चुनाव होते होते कहा आप फिर अमित शाह कुछ आपको ऐसा बोल दें कि आप मान जाओ।
अब इस चुनाव में
हाँ।
भगवान भी आकर के हम हमारे सामने प्रकट होके कहें कि चलो भाजपा में, तब भी मैं नहीं जाऊंगा।
हाँ। इस चुनाव में आगे जा सकते हैं।
आगे क्या होगा तो बात की बात है, लेकिन इस चुनाव में अब भगवान भी आगे कहें कि चलो भाजपा में, तो मैं नहीं जा सकता, क्योंकि माता सीता रो रही हैं, बिलख रही हैं कि हमारे पति को लोग बदनाम कर रहे हैं, उनके मंदिर बनवाने के नाम पर लूट रहे हैं, उनके नाम पर जमीन बेच करके लोग कमीशन खा रहे हैं।
हाँ। अच्छा। हम्म। हम्म।
माता सीता बहुत दुखी हैं।
हम्म।
ये हाल है। इस नाते भगवान भी दुखी हैं।
अच्छा, और Akhilesh Yadav जी से जैसे भाजपा के साथ जब आप गठबंधन में थे 2017 के, तो आपकी बात शुरू हुई 40, 40 से 25, 25 से 22 और 8 पे। सपा से कितनी सीटों पे बात चल रही है?
यहाँ हमको जितना चाहिए उतना मिल जाएगी।
नहीं, आपके सब समर्थक जो हैं उनमें बड़ी उत्सुकता है।
और ठीक है, हमारे समर्थक, हमारे नेता, हमारे कार्यकर्ता, हमारा वोटर अपने नेता पर विश्वास करता है, क्योंकि वो जानता है कि हमारा नेता हमारे लिए लड़ता है, हमारे अधिकार के लिए लड़ता है।
हाँ। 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 हम्म। पर नेता तो राजभर समाज के भाजपा में भी हैं, मंत्री भी हैं।
लोडर हैं कि नेता हैं?
हाँ।
मालिक और लोडर में अंतर नहीं होता है।
हाँ।
भाजपा के इस समय वर्तमान में दो मालिक हैं, अमित शाह और मोदी जी,
हम्म। अच्छा।
और वहाँ कोई लीडर नहीं है, सब लोडर हैं। हिम्मत नहीं है फैसला लेने की।
हम्म।
राष्ट्रीय अध्यक्ष, प्रदेश अध्यक्ष टिकट बांटता है ना, जिला अध्यक्ष का रिकमेंड होता है ना, लेकिन अमित शाह जी का है।
हम्म। हम्म।
चार दिन से मीटिंग दिल्ली हो रही है, ये नहीं समझ में आ रहा है।
हम्म। हम्म।
यही से हम कहते हैं लोडर और लीडर, ये सब लोडर हैं।
हम्म। ये आप बड़ा खुल के बयान देते हैं, आपके कुछ बयान मेरे सामने हैं। Akhilesh Yadav के बयान पर विवाद हुआ तो आपने कहा जिन्ना को देश का पहला प्रधानमंत्री बना देते तो देश का बंटवारा ना होता।
देखिए, आप अगर शुरू में आपको बता दूं, हिंदू महासभा थी जो भाजपा थी, हिंदू उस समय हिंदू महासभा मीन्स भाजपा और मुस्लिम लीग, दोनों का मिलकर सरकार बनी थी ना,
जी। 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 अच्छा। जी। जी। जी, कुछ प्रांतों में।
थी ना। उस समय तो हिंदू मुसलमान नहीं हुआ।
हम्म।
उसी समय अगर ये मिल के रहे होते तो काहे बंटवारा होता?
हम्म।
पर बातचीत तो विभाजन पर कांग्रेस ने की थी ना।
नहीं नहीं, गलत बात है। कांग्रेस ने किया, क्या किया, ये तो आरोप भाजपा के लोग लगाते हैं ना, लेकिन हम कह रहे हैं अरे हिंदू महासभा हमारे पास जो हम बता रहे हैं, हिंदू महासभा मुस्लिम लीग दोनों मिलके कुछ प्रांतों में सरकार बनाए थे ना, तो फिर अलग काहे बदे किए, काहे अलग हुए, क्या कारण था?
ये तो डॉक्यूमेंटेड है अध्यक्ष जी। जी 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 बिल्कुल बनाए थे। तो आप कह रहे हैं हिंदू महासभा जिम्मेदार विभाजन के लिए कांग्रेस नहीं है।
बिल्कुल हिंदू महासभा जिम्मेदार है।
अच्छा, ये एक आपका बयान आया कि जो भारतीय लात खाने अफगानिस्तान गए वो यहीं आकर लात खाएं, इसका तात्पर्य कुछ लोगों को समझ में नहीं आया।
हम भी नहीं सो आप उसको पढ़िए।
जो भारतीय लात खाने अफगानिस्तान आए यहीं आकर लात खाएं, पढ़ लिख लेने के बाद लोग विदेश कमाने चले जाते हैं, भारत वापसी के बाद ऐसे लोगों से बाकायदा लिखवाया जाए अब देश छोड़कर नहीं जाएंगे, ये लोग देश छोड़कर गए उनकी गलती है। ये आपका ऑन रिकॉर्ड बयान है।
अब ये बात <coughs> हमारे दिमाग में नहीं आ रही। हमने ये कहा है कि जो रिजर्व बैंक आरबी आरबीआई से जो लोग लोन लेते हैं, अपने देश के जो गरीब कमजोर पूरे देश की आबादी से जो टैक्स से पैसा आता है, उस पैसे से जो लोग लोन लेते हैं वो विदेश कैसे चले जाते हैं?
जी हाँ, हाँ, मतलब यहाँ के संसाधनों पे पढ़े हो तो यहीं रहो, तो बेहतर मौकों की तलाश के लिए तो आदमी जाता है ना।
यहीं रहो। बेहतर मौके यहाँ क्यों नहीं होते हैं?
हाँ,
सरकारें क्या करती हैं? ये काम जो केंद्र में सरकार हो, प्रदेश में सरकार, उसको बेहतर व्यवस्था देनी चाहिए। ये व्यवस्था न देने की वजह से ही ना लोग विदेश भागते हैं।
तो लोगों के बजाय सरकार को कहिए ना।
नहीं नहीं, सरकार अगर सरकार ये व्यवस्था दे तो लोग क्यों भाग के जाए भाई?
अच्छा जी, लोग कहेंगे राजभर जी भी तो बेहतर मौके के लिए कभी मुख्तार अंसारी के साथ गए, कभी भाजपा के साथ, अभी सपा के साथ।
हम तो विदेश नहीं ना गए हैं, विदेश नहीं ना गए।
हाँ, विदेश तो नहीं गए। हाँ,
आप देखिए अभी ये बार आया ना कि दस हजार करोड़ रुपया लेके भागा, क्यों भगाया इस आपने?
हम्म,
सरकार ने क्यों भगाया?
सरकार ने, हाँ
सरकार ने भगाया, कमीशन पाई है सरकार, भगाने में कमीशन लेते हैं ये।
हाँ। एक आपका और बयान बड़ा अध्यक्ष जी चर्चा में आया, जितना खर्चा बीजेपी दो महीने में करती है उतने का शराब पी जाते हैं हमारे बिरादरी वाले।
गरीब कमजोर पिछड़े दलित, हमने इस बात पे कहा कि सरकार जिस दिन बनेगी हमारी भागीदारी संकल्प मोर्चा की, उस दिन हम उत्तर प्रदेश में गरीबों के कल्याण के लिए जो रुपया इनका बर्बाद हो रहा है उस रुपए को हम बचाएंगे, इनके उत्थान की तरफ ले जाएंगे।
जी हम्म जी, हम्म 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 हम्म। अच्छा, ये जो फिल्म में एक्टर एक्ट्रेस, आप फिल्में देखते हैं?
जी बिल्कुल, हम बहुत शौकीन हैं फिल्म के।
शौकीन हैं, बढ़िया।
हाँ,
तो हिंदी का, भोजपुरी का, अंग्रेजी का कैसा फिल्म देखते हैं?
हम जिसमें लड़ाई बहुत होती है उसको देखते हैं, एकदम शोले जैसे फिल्म।
मार धाड़ से भरपूर एक्शन वाली, शोले जैसी। एक फिल्म एक्टर हैं, नेता भी हैं, वो आपसे बड़े नाराज हैं। आपने कहा जहां तक निरहुआ का सवाल है वो नचनिया बजनिया है।
और क्या है,
हाँ।
निरहुआ तो एक्टर है नहीं, नचनिए नाचते गाते हैं ना, क्या करते हैं वो तो नाच नाचते और गाते हैं।
हाँ, कोई इसमें बुराई तो नहीं है?
देखिए, इस देश में रुपया कमाने के लिए
हम्म।
मनुष्य तरह तरह का रूप बनाया हुआ है।
जी।
यही मनुष्य औरत का भेष बना करके नाच रहा है ना, पैसा के लिए ना, तो पैसा कुल करवावत बा पैसा।
हम्म हम्म हम्म।
इस देश में सब कुछ पैसा करवा रहा है।
आपका जिस सपा से गठबंधन हो रहा उसमें भी तो तमाम एक्टर एक्ट्रेसेस रहे हैं पहले, जया प्रदा रही हैं।
मतलब पहले थे ना, अब नहीं ना कोई है।
हाँ, अब नहीं है। अच्छा, ये हमको ओवैसी जी मिले थे दिल्ली में, बड़े नाराज हैं आपसे।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल स्वाभाविक है, नाराजगी होगी।
तो पहले क्या बात हुई थी, कहाँ बिगड़ गई?
नहीं देखिए, बात हमारी हुई थी, हमने सबसे मिलकर के हमारा प्रयास था कि हम एक मोर्चा खड़ा करें।
आप, शिवपाल जी, ओवैसी जी, हाँ जी।
हाँ बिल्कुल, सब सबके यहाँ मेरा प्रयास था कि सभी लोग मिलकर के एक मोर्चा खड़ा करें विकल्प के रूप में, कि सपा बसपा भाजपा के विकल्प बने हम लोग।
हम्म। हम्म हम्म।
उसमें हम लोगों ने पहल भी शुरू किया।
हम्म।
लास्ट में ये तय हुआ, आपने देखा होगा कि जब शिवपाल जी के घर बैठक हुई, मैं था, शिवपाल जी थे, चंद्रशेखर जी थे और ओवैसी जी थे।
हम्म। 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 ठीक बात है।
वहाँ ये तय हुआ कि दस, दस तारीख को, दस तारीख तक शिवपाल जी अखिलेश जी से मिल करके इस गठबंधन के साथ समझौता करावें।
हाँ।
दस तारीख तक नहीं हो पाया। दो दिन बाद मैं फिर शिवपाल जी से मिला, अब क्या होगा?
हम्म।
कहें आप, आप पहल करो। हम कहे हम तो जाते हैं तो ऑन स्पॉट फैसला ले लेते हैं।
हम्म। अच्छा, ये तो बिल्कुल एक्शन हीरो वाला डायलॉग है।
तो हाँ हाँ, तो कहें कि चलो, हम कहे हम चलेंगे तो आप कहें हम भी आएंगे धीरे धीरे।
हाँ। हम्म।
तो हम कहे और लोग, कहें सबको ले आया जाएगा। हमने कहा शर्त यही होगी, हम जा रहे हैं, हम तो फाइनल करेंगे, लेकिन शर्त यही होगी कि कोई ज़्यादा सीट न मांगे।
हम्म।
हमने उदाहरण दिया कि सौ सीट लड़ने से बढ़िया है कि हम सौ सीट लड़के एक भी न जीतें और हम दस लड़ करके अगर दसों जीत जाएं तो ये हमारे लिए बेहतर है।
हम्म। हम्म। हम्म।
शिवपाल जी ने कहा बहुत अच्छा सुझाव, आप जाओ, हम और बात करेंगे, और पहले आप चलो।
इस बातचीत में ओवैसी जी मौजूद नहीं थे?
बिल्कुल मौजूद थे, पूछिएगा, पूछिएगा उनसे कि ये वो राजभर गलत बोल रहा है कि सही बोल रहा है।
मौजूद थे। हम्म। फिर वो तो ये बोले ये बात हुआ, फिर जाके आप फोटो खिंचा लिए, एक तरफा ऐलान कर दिए।
बता तो रहा हूं, मैंने शिवपाल जी से कहा कि मैं जाऊंगा तो ऑन स्पॉट फैसला लूंगा।
हम्म। हाँ। हम्म।
तो कहा चलो आप चलो, उसके बाद तो हम लोग सब लोग आएंगे। तो हमको तो शिवपाल जी वहां पहुंचा दिए।
हम्म। हम्म।
फिर हमको भी चिंता बढ़ी कि शिवपाल जी अभी आए नहीं।
हम्म।
फिर मैंने अखिलेश जी से कहा कि क्या हुआ चाचा का, कहाँ घबराओ नहीं, हो जाएगा। फिर चाचा आज, आज मैंने अपने आँख के सामने देखा, सुन रहा था, मीटिंग थी, चाचा भी बैठे थे।
हम्म। हाँ, आज आप लोगों की मीटिंग थी, चाचा भी बैठे थे, उनके सुपुत्र भी थे।
तो आज जो मैंने देखा तो हमारा प्रयास था कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग एक मोर्चे में रहें। लेकिन जब गठबंधन की पहल शुरू हो गई, मतलब जब मैं प्रयास शुरू कर दिया, हो गया वहाँ, तो फिर सीटों की डिमांड लोगों की बढ़ने लगी।
हम्म। लोगों की मतलब ओवैसी जी की?
अब मोर्चे में जितने लोग थे तो हमने सबसे हमने कहा
हम्म। कितनी मांग रहे थे वो?
आप तो सुना नहीं <coughs> कि सौ सीट पर चुनाव लड़ेंगे।
नहीं, वो तो अब है। आपके जरिए कितने की खबर भिजवाई थी उन्होंने अखिलेश को?
छब्बीस की हमारा मोबाइल उधर हम दिखा देंगे आपको।
अरे नहीं, आपके कहे का मान है, आपने 26 कहा, 26
छब्बीस उनकी सूची जो मेरे पास आई छब्बीस की, अखिलेश जी को मैंने दिखाया तो उन्होंने कहा कि देखो इसमें से हम पाँच छः सीट दे सकते हैं, इसे ज़्यादा नहीं दे सकते।
ओवैसी किसी पार्टी को।
हाँ, तो अब चूंकि उस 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 समय अखिलेश जी को जरूरत थी, उस समय सबकी अखिलेश जी को जरूरत थी, वो एग्री हो गए।
हाँ, तो आपने ये कम्युनिकेट कर दिया उनको। हम्म। हम्म।
तो जब इस बात को उधर मैसेज कन्वे किया उनके प्रदेश अध्यक्ष को, तो उन्होंने कहा कि नहीं इतना कम, शौकत अली है, तो उन्होंने कहा कि नहीं इतनी सीट पर कैसे होगा।
क्या शौकत, क्या शौकत, हाँ
उनके भाई तब अब आप लोग बात करो, अब हम बात नहीं करेंगे।
हाँ, हमारा संदेशा इधर उधर का पूरा हो गया।
हाँ हाँ, बस जो पूरा हो गया। अब आप, आप लोग चाहे नाराज हो चाहे खुश हो भैया, हम तो शिवपाल जी <coughs> और आप लोगों के कहने के हिसाब से वहाँ गए और ये हम तो फाइनल कर लिए हैं, यही रिजल्ट है।
हाँ। हाँ।
तो जो लोग हम कहे कि हमको कम सीट मिल रही है, हमके डायरेक्ट आप बात कर लो, आप खुद बात कर लो, जो ज़्यादा ले लेना, हमसे जो क्षमता उतना बात करके हम दिला देंगे।
हाँ, हाँ, फिर ओवैसी जी की बात नहीं बनी।
नहीं, फिर हमने बात नहीं,
पर आप हमें ऑन रिकॉर्ड ये बता रहे हैं कि एक समय था जब Akhilesh Yadav असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी को 5-6 सीट देने के लिए, गठबंधन में लाने के लिए राजी थे।
एग्री थे। हाँ, देने को एग्री थे। हाँ हाँ हाँ।
अच्छा, ये आप कई लोगों ने ये भी कहा कि Akhilesh Yadav मुख्तार अंसारी की पार्टी के साथ, कौमी एकता दल के साथ बहुत सहज नहीं है, तो इसलिए आपको उसमें एक कवर की तरह लाया गया कि भाई इनके साथ कर लो, हम इनके साथ कर ले रहे हैं, ऐसा कुछ है?
अच्छा, भारतीय जनता पार्टी अपराधियों के दूसरे रास्ते से लड़ा रही है।
हम्म। हम्म।
जौनपुर में चेयरमैनी का चुनाव
हम्म।
देखा ना आपने, गई सीट अपना दल को, और अपना दल का प्रत्याशी ना होके धनंजय सिंह की पत्नी चेयरमैन बन गई।
जी। हम्म। जी। हम्म।
भाजपा ने समर्थन किया ना, एमएलसी ब्रजेश सिंह को बनाई है ना भाजपा की, दूसरा कोई बनाया है।
जी। जी।
वो करें तो रास लीला, हम करें तो करेक्टर ढीला।
हम्म। हम्म। आपने उनको विलय के लिए रोका था सिबगतुल्लाह अंसारी को कि पार्टी का विलय ना करो सपा में?
नहीं, देखिए अब उन लोगों का विषय था सिबगतुल्लाह अंसारी जी से हमारा
पर इस तरह की बात आई थी कि आपने सलाह दी थी कि देखो विलय ना करो, हमने भी नहीं किया विलय।
नहीं नहीं नहीं, हमने उनसे कहा कि जब वो सपा के समझौते की बातें तो हमसे पूछे, हम के भैया बात कर लो, अगर आप लोगों की बात बन जाती तो कोई दिक्कत नहीं, उसमें हमारी बात नहीं बनी थी।
जी। अच्छा।
मैं कहा बात कर लो, अगर बन जाए तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो उन लोगों की थी कि आप रहेंगे तभी हम लोग रहेंगे, नहीं तो बगैर आपके हम लोग चुनाव नहीं जीत सकते। ये फैक्ट है। पूर्वांचल की धरती पर बिना Om Prakash Rajbhar के हम स्वतः अकेले नहीं जीत सकते, ये गारंटी है।
हम्म। हम्म।
लेकिन हम अगर अखिलेश जी के साथ खड़े हो जाएं तो अखिलेश जी जीत जाएंगे, बसपा के साथ खड़े हो जाएं तो बसपा जीत जाएगी, भाजपा के साथ खड़े हो तो भाजपा जीत जाएगी।
अच्छा, इसीलिए भाजपा वाले बीच बीच में तमाम संदेश, स्वतंत्र देव सिंह से भी आपकी कुछ मुलाकात हुई थी क्या?
गए थे, बिल्कुल बिल्कुल गए थे, मिले थे।
एमएलसी का क्या क्या बातचीत हुई थी?
वो इसे वही दयाशंकर सिंह वाला प्रकरण था। <laughs> एमएलसी
ये तो घूम फिर के दयाशंकर सिंह आ जाते हैं।
भाई नहीं, एमएलसी का उस समय टिकट का बंटवारा था, तो हमसे मिले दयाशंकर जी, तो कहा हमारी पैरवी कर दीजिए।
हाँ। कौन दयाशंकर? हाँ।
हमके हमारे हाँ, हमके हमारी बात सुनिए, वो पार्टी दूसर, हमारी पार्टी दूसर।
किससे? स्वतंत्र देव से? हाँ। हाँ।
अरे कहें मंत्री थे तो बहुत मानते थे आपको, आज भी मानते हैं, आप कहा तो दीजिए।
हाँ। हाँ।
तो हमने फ़ोन मिलाया तो उन्होंने कहा बताइए भैया। हमके भैया दयाशंकर सिंह जी खड़े हैं, इनका नाम सूची में भेजवा दीजिए, आप प्रदेश अध्यक्ष हैं।
हाँ।
तो उन्होंने वही बात कहा जो हमने दयाशंकर सिंह से कहा था।
हम्म।
हमने कहा देखिए आपकी पत्नी मंत्री हैं, आपके नाम पर विचार नहीं हो सकता है।
हम्म। हम्म।
तो वही बात उन्होंने हमको बताई, हाँ स्वतंत्र देव जी ने।
स्वतंत्र देव जी ने।
तो
सब आप दयाशंकर का नेतागिरी खराब कर रहे हैं, सब बता बता के कि वो कहाँ कहाँ पैरवी।
अरे भाई जो सही नहीं नहीं जो सही बात है उसी को हम बोल रहे हैं।
हाँ।
जो मैं कहता हूं एकदम डंके की चोट पर, सत्य के सिवा में कुछ झूठ बोलता ही नहीं।
हम्म।
इसी वजह से आज हम जिंदा हैं।
अच्छा जी।
हाँ। फिर उन्होंने शाम को हमारे यहाँ फिर घर पहुंच गए, कहें कि चल चलिए उनके घर मिल के बैठ के बात हो जाती।
जी।
तो हम कहे कि तो हमने फ़ोन मिलाया था, कहें कि भैया हम ग्यारह बजे रात पहुँचेंगे, पहुँचेंगे तो फ़ोन करेंगे। हम कहे अच्छा ठीक है।
हम्म।
तो हम कहे भैया तो अहन तो फ़ोन करब। तो खैर उन आए साढ़े ग्यारह बजे रात फ़ोन किए।
हम्म।
तो उस समय हमारा ड्राइवर और स्कूट सब छोड़ दिए थे, हम अपना खा के कपड़ा वपड़ा निकाल के सोए थे। हम कहे भैया ऐसा ना सुबह में आ जाए छः बजे, कोई ना रही। तो कल हम बड़ी सुतल है, उनके ना पाँच बजे उठ जा, हम पाँच बजे आ जाओ। अब दयाशंकर जी को हम लगे <coughs> सुबह उठे, हम नहा धो के रेडी, टाइम छः बजे का था। आई सो के उठते हैं लेट दयाशंकर जी, फ़ोन रहा साइलेंट, अब मिलाते हैं मिलाते नहीं जगे, तो हम अकेले चले गए। तो गए वहाँ बैठे, तो उसके बाद थोड़ी देर के बाद ही पहुँचे, तो कहा भैया माफ़ करिए हम लेट उठे, अब भाग के आ रहे हैं। हमके चलिए बैठिए। तो फिर स्वतंत्र देव पटेल जी, तो हमने कहा देखिए हम आए हैं इनके,
अच्छा, आप उनको स्वतंत्र देव पटेल बोलते हैं?
और कहाँ
नहीं, वो अपना नाम स्वतंत्र देव सिंह लिखते हैं।
नहीं हम पटेल बोलते हैं, हाँ।
हाँ, पटेल समाज से हैं।
तो हमने कहा भैया देखो हाँ आप भी पिछड़ी जाति को, हम भी पिछड़ी जाति के, ये हमको इस नाते ले आए हैं कि हमारा आपका संबंध है, चाहे पिछड़ी जाति के नाते, चाहे भाई के नाते, चाहे जो कुछ भी कह लीजिए, चाहे पार्टी के नाते या मंत्री थे तब के, ये एमएलसी में इनके नाम की सूची आप भेज दो।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने वही बात फिर दोहराई जो टेलीफोन पे कही थी।
कि इनकी पत्नी स्वाति सिंह तो मंत्री हैं, विधायक हैं।
हम कैसे कह सकते हैं असंभव है।
हम्म।
हमने कहा असंभव न हुआ, लिख के कागजवा में भेजे में कहा जाता, लिख दें वही कागजवा में। तो कहें कि चलिए आप कह रहे हैं तो लिख देंगे, लेकिन होगा नहीं।
हाँ।
तो हमके सुन ले भैया और कुछ कहे को तो बोला,
<laughs>
तो कहा नहीं साहब और कुछ नहीं कहना। हमके फिर चाय वाय पिए और बातचीत हुई, क्या चल रहा है पार्टी उर्टी का अपना बातचीत हुई। फिर उसके बाद हम लोग निकले, तब तक बाहर एक जने कमरा लेके मिल गए।
हम्म।
तो कह रहे आप हाँ, हम कहे भारतीय जनता पार्टी को ख़त्म करने के लिए आया था।
प्रदेश अध्यक्ष के यहाँ।
<laughs>
अच्छा, एक चीज बताइए, आखिरी बार अमित शाह की तरफ से आपको संदेश कब आया?
डेली आ रहा हूँ,
हम्म।
हर चौथे पांचवें छठवें संदेश आ रहा हूँ। कोई दिन ऐसा नहीं है कि संदेश वाहक उनका नया रहा हो, लेकिन उनको मालूम हो गया कि राजभर इतने गुस्से में है हमसे कि वो नहीं मिलेगा।
हम्म। एक आखिरी सवाल, Om Prakash Rajbhar जी की जो सबसे बड़ी मांग है, जो मुझे समझ में आया, अध्येताओं को समझ में आया, वो ये है कि भाई जो हमारा समाज है और दूसरा पिछड़ा समाज है, तो उसको आरक्षण एससी कैटेगरी में मिले और इसको लेके मांग है, और या पिछड़ा में भी फिर वो कैटेगराइजेशन हो। ये अंततः केंद्र से सब चीज़ें जो आपने पूरा प्रक्रिया बताई थी हमें यूपीए के दौरान की, कि यहाँ से अनुमोदन और फिर केंद्र से और सब चीज़ें, और अब तो कोर्ट भी स्क्रूटनी करता है, हमने महाराष्ट्र के मामले में देखा।
नहीं, कोर्ट नहीं कर पाता।
नहीं, अगर मानकों का पालन नहीं होता है, देखिए मराठा आरक्षण में स्क्रूटनी हुई और फिर प्रोसेस लौट के पूरा करना पड़ा, है ना, तो अगर प्रोसेस पूरा नहीं था तो फिर तो आपको लेकिन आखिरी में फिर केंद्र से मदद मांगनी पड़ेगी।
हाँ आया। हम केंद्र से मदद क्यों मांगेंगे?
हम्म।
केंद्र वोट मांगने आएगा ना इन पिछड़े दलित के बीच में।
हम्म। तो आप सवाल की तरह पेश करेंगे।
हम सरकार बना करके एक प्रपोजल सत्रह जातियों को अनुसूचित जाति में शामिल करने का विधानसभा से विधान परिषद से पास करा करके हम केंद्र को भेजेंगे और ये पूरे उत्तर प्रदेश को बताएंगे कि देखो ये प्रस्ताव हम भेज रहे हैं आप लोगों के माध्यम से, ये प्रस्ताव हम इनको भेज रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
अब ये ड्यूटी, ये जिम्मेदारी केंद्र की बनती है।
अब गेंद उनके पाले में है।
हाँ, अब वो केंद्र के लोग अगर आपके बीच में आते हैं तो उनसे कहो कि पहले इसको लागू करो तब वोट मांगने आओ।
हाँ।
एक तो ये प्रस्ताव बना के उनके पास भेजेंगे।
अच्छा।
दूसरा, जो हम लोगों के पास पावर है, हम लोग जो कैटेगरी बनी है जातिवार जनगणना, अभी सबसे बड़ा अड़ंगा जो है वो जातिवार जनगणना।
हम्म। हम्म। कास्ट सेंसस नहीं हो रही है। हाँ,
तो अभी जैसे कि कोई भी जाति मानने को तैयार नहीं कि हमारा इतना परसेंटेज,
सबका, सब लोग कहते हैं, सब अपना परसेंटेज बढ़ा के बताते हैं।
हाँ हाँ बड़ा सही बताते हैं।
हाँ।
जो राजनीति में सक्रिय लोग हैं, जो जातियां, वो जैसे अर्कवंशी का, बंजारा का, बहेलिया का, आरक का, खंहार का, प्रजापति का, पाल का, बिंद का, निषाद का, केवट का, मल्लाह का, नाई का, गोंड़ का, लोहार का, पासवान का, धोबी का, धरिकार का, जो जुल्हा का, धुनिया का, अंसारी का, साई का, दर्जी का, फकीर का, इन सबके वोट को चालाक जातियां जो राजनीति में आ गई हैं, ये सबका अपना वोट जोड़ लेते हैं, इनकी गिनती नहीं है।
हाँ। हाँ। हम्म।
अब जैसे अगर प्रदेश के परिदृश्य पर आप देखें तो ब्राह्मण की गिनती है, राजपूत की गिनती है, भूमिहार की गिनती है, यादव की गिनती है, मुसलमान की गिनती है, मौर्या की गिनती है, पटेल की गिनती है,
हम्म। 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 जाट की गिनती है, जाट, लोध, हाँ।
मतलब बैकवर्ड में जाट, हाँ, जाट और लोध की गिनती है।
हम्म।
अब उसके बाद बताइए,
हम्म।
दस जातियों के अलावा, नौ दस जातियों के अलावा
जो संख्या में कम है उनकी नहीं।
छान छानबे जात कम नहीं है,
हम्म। इनकी तुलना में ये कम करके बताते हैं सब मिला के।
उनकी तुलना में ज्यादा है, उनकी तुलना में ये ज्यादा है, लेकिन दुर्भाग्य है कि ये उभर नहीं पाए,
हम्म। हम्म। एकता का अभाव है।
एकता का भाव है।
हम्म।
अब इनमें जैसे कि एक एक दो दो पार्टियों ने लोडर पकड़ लिया, राजभर को पकड़ लिया, प्रजापति को, पाल को, चौहान को, अर्कवंशी को, बंजारा को, बहेलिया को, खंगार को पकड़ लिया, अब उन्हीं के सहारे वोट वहां चला जाता है पार्टियों को, तो कहां से गिनती होगी?
हम्म। हम्म। ये एकता की देखिए बात हो रही है। केशवदेव मौर्य से हमने पूछा, क्योंकि उन्होंने आपके लिए एक शब्द इस्तेमाल किया था, तो वो फिर से बोले, बोले हम पसंद नहीं करते हैं उनको।
देखिए, हाँ नहीं, देखिए स्वाभाविक है, राजनीति में आ, जब कोई व्यक्ति उभरता है तो पसंद बहुत लोगों को नहीं आता है, ये, ये सही बात है, मानते हैं।
क्या है खटका आप लोगों का? हम्म। हम्म।
जब कांशीराम जी उत्तर प्रदेश में आए, जब वो बढ़ने लगे तो किसी पार्टी को पसंद नहीं आ रहे थे,
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन कांशीराम जी ने अपना रास्ता नहीं छोड़ा।
हम्म।
वो गुलामों को गुलामी का एहसास कराते गए और गुलाम लोग अपनी जकड़ी हुई जंजीर को तोड़ने के लिए छटपटाते रहे और कांशीराम जी के पीछे पीछे लगे लगे रहे।
हम्म।
लगे
कभी ऐसा लगता है बसपा में बना रहता तो और कुछ हो जाता?
नहीं, कुछ नहीं हो पाता। आज जिस मुकाम पे हैं,
हाँ, बड़े-बड़े नेताओं से बात कर रहे हैं अपनी शर्त पे।
ए, आज अरे मजे की बात, हाँ मंत्री था तो मायावती जी का फोन आया।
बताइए। हम्म। हम्म।
अब बताइए, अगर हम उनकी पार्टी में होते तो फोन आता।
क्या बोली फोन पे?
वो राज्यसभा का चुनाव जब था तो फोन आया, क्या राजभर क्या हाल चाल है?
हाँ।
हम ठीक है बहन जी बताएं। कहें कि कहाँ हो? हम के हैं तो हैं आवास पे अपने। क्या मुलाकात हो सकती है? हम हो जाएगी। <coughs> कहें आ जाओ। चला गया, मिले तो उन्होंने अपना ऑफर रखा
हम्म। क्या ऑफर था?
कि हमको एक कोर्ट की ज़रूरत है।
हम्म।
हमने कहा बहन जी दुर्भाग्य है कि मैं बीजेपी के साथ हूँ, मेरे पास चार वोट है, चारों बीजेपी को वोट जाएगा।
हम्म। पर इल्जाम लगा एक क्रॉस वोटिंग का।
वो देखिए लगे अलग बात है, तो बात की बात है, लगा होगा, लेकिन स्थिति की हमारा प्रयास, हम जहाँ रहते हैं हमारे ऊपर आरोप नहीं लगा।
हम्म। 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 हम्म।
हमारे ऊपर आरोप नहीं लगा। हम तो आ, कोशिश किए कि चारों वोट वहां पोल हो। अब क्रॉस वोट किया तो उसकी सजा तो वो पाएगा।
ये हमने जनता से भी पूछा कि Om Prakash Rajbhar जी से कोई सवाल हो, तो दो सवाल आए हैं कू ऐप पर। एक ऋषभ का सवाल है कि राजभर जी का बयान भी है कि बीजेपी के दर्जनों मंत्री और विधायक उनके संपर्क में हैं, ठीक है, और वो दावा कर रहे हैं कि यूपी के संग्राम में वो अखिलेश को राजपद दिला सकते हैं आप। तो क्या अखिलेश की ताजपोशी से राजभर जी की पार्टी का बुनियादी उद्देश्य पूरा हो जाएगा? वो गठबंधन में अपनी पार्टी को कितना अहम मानते हैं? क्या वो सोच रहे हैं कि वो किंग मेकर हो जाएंगे?
देखिए, पहला सवाल जो आपका है,
ये जनता का सवाल है,
जन जनता की तरफ से जो पहला सवाल है वो क्या है?
ऋषभ का यही सवाल कि क्या आपको लगता है कि अखिलेश की ताजपोशी से आपकी पार्टी की दर्जनों मंत्री और विधायक संपर्क में है?
नहीं, उसके पहले उसके पहले वाला है सवाल, दर्जनों मंत्री नहीं। मैं दो दो महीने से कह रहा हूं, आपने कल भी देखा एक विकेट गिरा, आज भी विकेट गिरा, अब कल भी एक विकेट गिरेगा।
हम्म। स्वामी प्रसाद मौर्य, दारा सिंह चौहान, कल कौन सा गिरवा रहे हैं?
<laughs> हम नहीं बताएंगे <laughs> ना।
नहीं बताएंगे, वो राजभवन की प्रेस विज्ञप्ति से पता चलेगा।
हाँ, जो वहां से वहीं से प्रेस विज्ञप्ति से आपको आता रहेगा।
अच्छा,
बीस तारीख तक इनके विकेट गिराएंगे।
हाँ, वो तो ये कह रहे हैं कि इन लोगों को तो हम वैसे ही टिकट नहीं दे रहे थे।
के वो तो ऐसा ही कहबे करेंगे, तो काहे छटपटा रहे हैं, क्यों जिम्मेदारी दे रहे हैं कि भाई रोको, समझाओ, उनको बताओ, ऐसा ना करें।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्यों टिकट नहीं दे रहे तो समझाएंगे कैसे?
हम्म।
<laughs> जो प्रश्न करता है साथी,
जी जी जी। तो आप कह रहे हैं मेरी पहली बात सही साबित हुई, प्रमाण है।
प्रमाण है आपके सामने।
जी।
क्योंकि हम बात, कोई भी बात कहते हैं तो सोच समझ के कहते हैं। दूसरा सवाल साथी का जो है, अखिलेश जी की ताजपोशी के बाद
हम्म। हम्म।
Om Prakash Rajbhar, हम सीमित संसाधन वाले हैं, सरकार बना करके हम लोग अपनी पार्टी को और बृहद फैलाने में अखिलेश जी का सहयोग लेंगे, उनसे संसाधन लेंगे।
हम्म। हाँ, ये इल्ज़ाम भी लगाते हैं विरोधी कि आप संसाधन बहुत मांगते हैं जिस बड़ी पार्टी से सपोर्ट करते।
नहीं, भाजपा भाजपा बता दे, हम तो चुनौती देता हूं, बैठा दीजिए अमित शाह को, बंसल को बैठा दीजिए।
हाँ। हाँ।
बड़ी रैली किया था 9 जुलाई 2016 को, एक रुपया दिए हो तो राजनीति छोड़ दूंगा।
हम्म।
और जो कहता है
उसके बाद विधानसभा चुनाव में?
बता दें, ये ये शर्म शर्म इनको लगती है कि हम दो दो तीन तीन हम लोग पार्टी के नेता, पार्टी कार्यकर्ता चुनाव लड़ रहे थे।
नहीं, मैं तो पूछ रहा हूँ। हम्म। हम्म।
इनको चाहिए था कि भाई तुम लोग दो करोड़ रुपया तुम लोग चुनाव लड़ो, और ये लोग तमाशा मचा रहे थे।
हम्म। हम्म।
हमको दिए के लिए पच्चीस लाख रुपया भिजवाए, हमको भिजवा दो वहीं, उनको दे दो, कद रखे, हमको नहीं चाहिए।
अच्छा, आपको जहूराबाद के लिए 25 लाख भिजवाए थे।
हाँ, कि पच्चीस लाख में चुनाव लड़ो, हम कह रखो तुम, हमको नहीं चाहिए इस पैसा तुम्हारा, भिजवा दिया पैसा।
हम्म।
हमके बात तुम लोग इतने निकम्मे हो, इतने मुर्दा हो।
हम्म। हम्म।
इसी से कहता हूं, भारतीय जनता पार्टी से जो कहता है उन्हें आवे कोई सामने।
हम्म।
उतनी बड़ी रैली किया, कम से कम नहीं कुछ तो सत्तर पचहत्तर लाख रुपया खर्चा हुआ हुआ।
हम्म।
सब चंदा मांग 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 करके हमने गाड़ी घोड़ा सब कुछ किया था। ये क्या बतियाएंगे, हम ऐसे ही थोड़ा बोलते हैं।
हम्म।
आज जो साथी का सवाल है किंग मेकर की, हम नहीं कह रहे हैं।
हम्म। हम्म।
हमारा जो साथी सवाल किया है, आज उत्तर प्रदेश में जिस दिन से मैं अखिलेश जी के साथ खड़ा हूं, उस दिन से पूरी समाजवादी पार्टी, पूरी भारतीय समाज पार्टी, भागीदारी पार्टी, राष्ट्रोदय पार्टी या उत्तर प्रदेश में सब लोग ये मानने लगे कि अब भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से बेदखल Om Prakash Rajbhar करा देगा।
हम्म। हम्म। अच्छा, दूसरा सवाल शालिनी का ही आखिरी सवाल इस इंटरव्यू का। उन्होंने पूछा है कि राजभर जी किसी बड़ी पार्टी के साथ गठबंधन को लंबे समय तक बनाकर क्यों नहीं रख पाते हैं? हालांकि आपने इसका जवाब पहले भी दिया, पर चूंकि सवाल पूछा है कू ऐप पे।
देखिए, गठबंधन जो होता है एक चुनाव के लिए होता है, लंबे चुनाव के लिए नहीं होता है ना।
जी, तो ये वाला आपका Akhilesh Yadav के साथ 2022 के लिए है।
हमारा सत्रह सत्रह के चुनाव में पहले तो हम चौबीस की हम बात क्यों करें, अभी हम सत्रह में चुनाव लड़के हम अपनी सीट ले लें, वो अपनी सीट ले लें, बाईस का चुनाव लड़के हम लोग पहले सरकार बना लें, उसके बाद ना चौबीस की बात आएगी तो फिर चौबीस को देखा जाए।
ठीक बात है, 22 का चुनाव लड़ो। हम्म हम्म अभी से आगे आगे का क्या?
हम पता लगा कि अभी पता नहीं अभी बाईस नहीं बीता तो चौबीस का सोचने लगे। <laughs>
जमघट में ये बातचीत यहीं पर रुकेगी। आपको सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के वक्तव्य, उनके द्वारा दिए गए जो पॉलिटिकल एनेक्डोट्स हैं, थ्योरीज हैं, वो कैसे लगे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। जमघट में हम लगातार सत्ता के दावेदारों से आपके हिस्से के सवाल करते रहेंगे। राजभर जी, आपने इतना समय दिया, बहुत बहुत धन्यवाद और चुनाव के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। Thank you.